How can I overcome this message by brother William Marion Brenham was delivered on Sunday morning August 25, 1963 at the Brenham Tabernacle in Jefferson Valley, Indiana, USA. How can I overcome this message by brother William Marion Brenham was delivered on Sunday morning August 25, 1963 at the Brenham Tabernacle in Jefferson Valley, Indiana, USA. We are there again opening up the word of the Lord, laying it here before us. Come to the prayer of the Lord, let us pray to you today morning, in which we are still together with God, which has kept us here in front of us. And with prayer now that the Holy Spirit will take that which is God and will deliver to us. And we might leave this place of worship today with happy hearts full of joy. And now that the Holy Spirit will take the world with the Holy Spirit, which will be given us for the Holy Spirit. करेगा जिससे हम आज इस अरादना के इस्तान को आनन से भरे हिर्दे के साथ छोड़ते हुए जा सके आपके छुटकारे की महान सामर्द को देखें प्रबू कैसे ये बंदूओं को छुड़ाता है और उन्हें आजाद करता है हमें ग्याद करवाता है जो बाते ठी और जो है और आने वाली है और हम बस इन चीजों के लिए आपको दिन्यवाद करते हैं हम प्रातना करते हैं कि आप हमें आशिश देंगे जैसे हम अब आपके वचन का एक साथ अध्यन करते हैं और जब हम यहां से जाते हैं होने पाए यह जो हमारे हिर्दे में बोला गया जैसे कि हम रास्ते में जा रहे हों हमारे हिर्दे भीतर से उत्तेजित हो रहे थे जब वो पवित्रा आत्मा ने हमसे बात की जब हम मार्ग में थे आज हर एक हर कहीं सेवक को आशिश देना आपके दास जो इसके लिए खड़े हैं जो आपकी सच्चाई है बिमारों के लिए उनकी प्रात्मा का उत्तर दीजिए पिडित लोगों के बिमार शरीर को चंगा कीजिए प्रभू हम मांगेंगे कि आज लोगों के बीच में जाएं और उस पहले से ठहराए बीच को ढून कर वहां से बाहर निकालेंगे प्रभू और इसे किसी तरह से पास लेकर आएंगे जब वो उजाला मार्क पर गिरेगा प्रभू क्योंकि हम विश्वास करते हैं कि समय निकल रहा है सूरज तेजी से पच्चिम में डूब रहा है तब जल्द ही ऐसा होगा कि समय और नहीं रहेगा समय और अनंतकाल एक साथ मिश्रित होंगे जब परमिश्वर और उसके लोग एक साथ मिश्रित होते हैं और हम प्रात्ना करते हैं प्रमिश्वर कि उस समय कि हम उन लोगों के बीच गिने जाएंगे जो मसी के अंदर मिश्रित होंगे जिसे उसकी दुलन का जाता है हमारी साहता करें आज जैसा की हम तयार होते हैं नहीं जानते हुए की कल क्या होगा लेकिन हम कुछ भी ग्रहन करने के लिए तयार है प्रभू जहां तक हम जानते हैं कि जो आपके पास हमारे लिए है हम इसे ग्रहन करने के लिए तयार है हम एशू मसी के नाम से परमिश्वर की महिमा के लिए इस आशिश को मांगते हैं आमीन आप बैठ सकते हैं मैं आज सुबह निच्चे ही खुश था जब मैं अंदर गया और देखा कि लोग परमिशर की सेवा के लिए एक साथ इखटे हुए थे और अब हम आज रात के लिए घोशना कर रहे हैं आज रात को चंगाई की सबा होगी हम आज रात बिमारों के लिए प्रात्ना करेंगे अब कुछी शट पहले वे जैसे ही मैं अंदर आया मेरे बेटे बिली ने मुझे बताया कहा यहां पर एक सज्जन वेक्ती है यह बस एक दीन पुरुश है जो बहुत दूर से गाड़ी चला कर आया है और कहा मैंने उसे कमरे में बैठाया हुआ है पिता जी मैं कल राज देरी से आया और रविवार के सुवे के विशे पर ज़्यादा अद्धे नहीं किया जिस पर मैं आज सुवे बात करने जा रहा था इसलिए मैंने कुछ लिखीवी बातों को उठाया जो मैंने लिख कर रखा था जिसे मैंने कुछ भाईयों से बोलते वे सुना था और वहां से उस विशे को लिया ताकि आज सुवे रविवार स्कूल के लिए पाठ हो और जब हम तयार होते हैं और शाम के सभा के लिए तयारी करते हैं और बिल्ली ने कहा वहां एक व्यक्ती है जो बिमार है कहा मैं चाहता हूं कि आप वहां जाकर और उसे देखें तो मैं अभी उस कमरे में गया था और एक भाई जो लगबग मेरी उम्र का था और उसकी पत्ती वहाँ बैठे हुए थे और पवित्रा आत्मा ठीक अभी कमरे में हमारे बीच उतर कर आया जड़ा सोचे केवल चंगाई की सभा के बारे में बताया ही था और वहाँ पर वो था देखा और इस भाई ने जो कुछ किया था उसने उसके बारे में बताया और वो क्या करते आ रहा था और उसके परिशारी का कारण क्या था और वो कहां से था और उसके बारे में सब कुछ बताया और कमरे में एक बहुती बड़ी काली छाया मंडरा रही थी, बाद में ये दुंदली, दुंदली, दुंदली और दुंदली होती जा रही थी, तब पवित्रा आत्मा ने नियंत्रन ले लिया अब मैं सोचता हूँ कि वो व्यक्ती यहीं कहीं, यहां पर पीछे होगा, वो और उसकी पत्नी हो सकता है, इमारत के अंदर नहीं आ सके होंगे, लेकिन उन्होंने कहा, कुछ भी हो, वे सभा के लिए रुकेंगे वे वहाँ पास ही यकीमा वाशिंटन के आसपास से आये हैं, और वे गाड़ी चला कर आये हैं, और वो एक सुसमाचार का सेवक है लेकिन बस परमिशर के अनुगरव को वहाँ देखता हूँ, जहां वो मनुश्य उस संस्थान में रहा था, और इसका इलाज इत्यादी हुआ था, पवितर आत्मा इस सब को प्रकट कर रहा था जब वो डॉक्टर उस मनुश्य के लिए वो सब कुछ करने के लिए कड़ी कोशिश की, जो संभौध है, जो वो कर सकता है लेकिन इसने बस परमिशर से विशेश छोटे से स्परश को लिया ताकि उस बहाँ को बदल दे करन्ट के द्वारा इलाज ठीक बात है, लेकिन ये एक प्रकार से जैसे हम कहेंगे, अंधेरे में एक निशाना लगाना, आप जानते हैं, आपकी, ये आपकी हालत और भी खराब कर सकता है, देखो, क्योंकि आप हर एक चीज जो कुछ भी आप जानते हैं, उसे भूल गए हैं, तब वे उस द्वा को आप में डालते हैं, लेकिन प्रभू परमिश्वर कैसी उसकी किरपा और दया है, और इससे पहले कि मैं उसके लिए प्रात्ना का एक शब्द भी कहूं, ये पहले से ही खतम हो गया था, देखा, इसने बस परमिश्वर की कुछ विशिश चीज को ले लिया, इसे करने के लिए विशिश इस परश को लिया, मुझे ये कहना नहीं चाहिए, जी हाँ, मैं वहाँ पर देखता हूँ, अब व्यक्ति की और देखता हूँ, तो मैं नहीं जानता कि आब इसे आज कर पाते हैं या नहीं, मैं वहाँ उस देश में, जहां इस सब्ता से रह रहा था, मैं वहाँ अपने मित्रों को पसंद करता हूँ, ये इन बड़ी सभाओं से पहले यह एक छोटी छुटी है, आप देखते हैं, और मैं घर आया, ताकि वहाँ जाकर इन भाईयों के साथ गिलरी के शिकार को जाऊँ, और ये परिवार, मेरा मतला बे परिवार, जिनके साथ मैं वहाँ रहता हूँ, वो इनिश्चे रूप से प्रेमी लोग हैं, और वो मनुष्य, एक सच्चा भाई, मित्र है, जो वे हैं, और उन में से एक शिकारी कुट्टे के बड़े प्रेमी है, और उसके पास एक उनसे वहाँ भरा हुआ जानुवरों का बाड़ा है, और मैंने वहाँ देखा कि सबसे छोटा सा खुबसूरत शिकारी कुट्टा था, एक छोटा सा साथी, जिसके बारे में मैंने बटाया था, कि आधे कुट्टे उचे थे और दो कुट्टे लंबे, आप जानते हैं, कि वे घर के चारों दोड रहे थे, और मैंने सोचा, ओ, क्या ऐसा ही कुछ हमारे पास होने के लिए जो पसंद नहीं करेगा, और निश्चे ही, एरिजोना से बाहर आप इसका उप्योग नहीं कर सकते हैं, वे काटेदार पेड में फस जाएंगे, और जिस से वे मारे जाएंगे, तो तब मैंने भी कहा, आपके पास यह नहीं हो सकता है, वे जेश के उस हिस्से में कुछ्टों का उप्योग नहीं करते हैं, कारण वे ठीक है, वे बस उनका उप्योग नहीं कर सकते, वहाँ का मौसम काटेदार पेड के साथ भरा पड़ा हुआ है, और उससे वे मारे जाएंगे, और फिर सच में, वहाँ पर शायद एक शिकारी कुटा, एक भिडिया या जो कुछ और, तो उससे मार डालेगा, किसी भी तरह, वह बाहर निकलते हैं तो, सो तब इस वेक्ती ने मुझसे कहा, आप बस इसे ले सकते हो, लेकिन मैं उसे नहीं ले सका, मैंने इसकी सराना की, आकर देखें, ये उसके पसंदिता कुटों में से एक था, और इस वेक्ती की एक प्यारी छोटी पत्नी और छोटे-छोटे बच्चे हैं, और एक दिन उसने अपनी कार से बाहर निकलना आरम किया, और उसके पास ये एक पुरानी कार थी, और छोटा कुट्टा लगबक के बड़ इतना ही लंबा था, के बड़ एक छोटा सा बच्चा ही था, और वो सीधे उसके उपर से उसकार को दोड़ा कर ले कर गए, वो पुरानी कार छोटे कुट्टे के उपर से चले गई, यहां उसकी पीट पर से, और इसे मसल दिया, जहांवे रास्ते पर के पत्थर, उसके बाद, उसके यहां नीचे, उसके छोटे से पेट में गड़ गए थे, आप जानते हैं, और वो छोटी पत्नी, वो छोटे कुट्टे को पशू चिकिस्सक ले कर जाने की बजाए, निश्य ही, वो पशू चिकिस्सक बस उसे वहां सीधे सुला देगा, फिर और उसे मार डालेगा, देखा, वहां मेरे साथ एक और नौजवान विक्ती था, और जैसे ही वह वहां ओड़ कर गया, कहा, यदि ये मेरा कुट्टा होता था, तो मैं इसे गोली मार देता, कहा, ऐसा ही है, क्या इसे इस तरह तरपने दें, मैंने कहा, ठीक है, इसे गोली न मारें, मैंने कहा, थोड़ा इंतजार करें, सब को पीछे किया, और चला गया, और इसके लिए प्रात्ना की, वो छोटा कुट्टा बरामदे तक मेरे पीछे चलने लगा, और वो, जी हां, वो, देखा, जो कुछ भी चीज की इच्छा करके, जब आप प्रात्ना करते हैं, विश्वास करें, कि आपको ये मिल गया है, वो तुमारे पास होगा, तुमें दिया जाएगा, जो कुछ भी चीजे हैं, ये ही हमारा प्रभू परमिशर है, क्या नहीं है, वो अद्बूत और प्रशशनी है, और हम निच्चित रूप से आज सुभए उससे प्रेम करते हैं, और उससे अपिक्षा करते हैं, और ये जानते हुए, एक दिन देखा, एक बुड़ा दमपती, जो यहां के समू के बहुती अच्छे सदस्य के माता और पिटा हैं, और उनकी मा, ओ, मुझे लगता है कि वह सौ वर्श के करीब है, और उनके पिटा भी, और लगबग बारा वर्शों से यह मनुश्य कभी भी नहीं हिला, वो उसके पीट पर था, बस वो सीधे पड़ा रहा, या उसने कभी करवट नहीं ली, या कुछ भी नहीं, बारा वर्शों से वहीं पड़ा रहा, वो बस पुड़ा पा, और उसकी मान लगबग उसी उम्र की है, मुझे लगता है कुछ सो के करीब, और दीन बुड़ी इस्तरी ने अब लगबग उसके मांसिक नियंतरन को खो दिया है, वो सोच रही है कि जो कुछ उसके पास है, कोई तो उससे लेकर जा रहा है, और मैंने टेबल की ओर देखा, हम सभी युवा और बुड़े वहां बैठे हुए थे, और मैंने कहा, हम कहां जा रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं? और मैं जिस महिला के साथ रह रहा था, वो सकी मां और पिता थे, और मैंने कहा, आप भी उसी तरह से आगे बढ़ रहे हैं, बिलकुल, हम में से प्रतेख जन, समझे? जरा इसे सोचें, कुछ शड के लिए इससे पहले हम पाठ को आरम करें, यही वो जगह है, जहां आप जा रहे हैं, आप किसके लिए संगर्श कर रहे हैं, सो आप जी सकते हैं, आप किसके लिए जी रहे हैं, सो आप मर सकते हैं, क्या यह सबसे मूर्खता नहीं होगी यदि हम अनंत जीवन के लिए परमिश्यर के प्रबंद को सुईकार नहीं करते हैं हम किस बारे में सोच सकते हैं हमारे मन में क्या हो सकता है जो हमारा ध्यान आकरशित करे किसी पर भी क्या हो यदि आपके पास खुद के सौ मिलियन डॉलर होते हैं और आपका खुद का इंडियाना या कोई अन्य राज्य हो यहां तक की राष्ट हो यहां तक सारे संसार से जो संबंदित है आप लंबा जीवन जीते हैं आपको भी उस पर आना होगा देखा और लगातार दिन प्रती दिन हर समय जब आपका हिरदे धड़कता है तो आप सीधे उस पर जा रहे होते हैं समझे आप आपके लिए कोई विजे नहीं हैं आप हारने वाले पक्ष में हैं और आप आपको हारना है लेकिन प्रतिग्या को याद रखें कि जो मेरे लिए अपना जीवन खो देता है वह उसे पाएगा आप जीवन को खोजने से बढ़कर और खजाना क्या होगा बले ही आपने सारे संसार को अपने लिए पा लिया हो लेकिन यदि आप जीवन पाते हैं तो आपने सबसे बड़ी चीज को पा लिया जो आप पा सकते हैं मैं चाता हूँ मेरी बाएओर देखा और फिर से देखा ठीक अभी परमिश्र के अनुगर का एक और चिन लगबक कुछ सकता पहले मुझे फोन किया था और इस कलीसिया या इस देख के एक प्रेमी सद्दे से ने मैं इसे कलीसिया के रूप में और अधिक नहीं बुलाना चाहता हूँ मैं इसे कहना चाहता हूँ कि जैसे मैं कुछ लोगों से बात कर रहा था उन्होंने कहा थीक है आप किस कलीसिया से सम्मंद रखते हैं मैंने कहा میں समद्दित नहीं हूँ मैंने कहा कोई नहीं कहा तो आप किसे संबन रखते हैं मैंने कहा एक राज्य से एक राज्य और एक आत्मा के द्वारा हम उस राज्य में बत्तिस मा लेते हैं एक आत्मा के द्वारा सब इस राज्य में एश्य ने कहा प्रात न करो तेरा राज्य आए तेरी इच्छा धर्ती पर पूरी हो जाए जैसे आस्मान में है अब वो एक दिन रुपांतर परवस से पहले खड़ा था उसने कहा मैं तुम से सच सच कहता हूँ कि यहां कुछ लोग खड़े हैं वे मिर्तिय को नहीं चखेंगे जब तक वे एक राज्य को सामर्त में आते न देख लें यह पूरो च्हाया थी जैसा कि हम इसमें से होते आए हैं रुपांतर परवत और बाइबल ने कहा परमिश्वर का राज्य तुम्हारे अंदर है तो यह एक राज्य के लोग हैं जो इसका दावा करते हैं यह उनका घर नहीं है यह हमारा घर नहीं है हम राज्य के आने के लिए देख रहे हैं जिसने राज्य की इस्थापना की है मुझे एक आपात कालिन मामले में बुलाया गया था एक पुराना भाई जो मेरे लिए एक पिता की तरह रहा है और वो मैं उसे बहुत लंबे समय से नहीं जानता था लेकिन मुझे वो दिन्याद है जब मैं उसे यहां पानी के बप्तिस में के लिए लेकर आया था और वो व्यक्ती जल्दी इंक्यानवे वर्ष का हो जाएगा और उसकी प्यारी पत्नी ने मुझे फोन किया और वो एक नर्स होने के नाते बताया उसे पूरी तरह से हिर्दे का दोरा पड़ा था इसके अलावा उसे ओह मैं नाम नहीं बता सकता हूँ हिर्दे का दोरा कॉरोनरी दिल का दोरा धनेवाद कॉरोनरी दिल का दोरा और एक पूर्ण रूप से दिल का दोरा डॉक्टर ने कोई आशा नहीं जिताई और व्यक्ति मर रहा था और उसने मुझे बुलाया और मैंने अपनी छोटी पूर्णी फोर्ड कार को लिया और ओहियो के लिए सड़क की और जाना अरम किया जिता जल्दी में कर सकता था और मैंने जानता मेरे पईयों में से एक पईया उसके करम में से बाहर आया था इससे टायर बाहर के और निकल आया था और इसलिए मैं वहाँ जा रहा था एक तेल भरने के इस्तान की और जा रहा था लगबक 11 बजे थे मैं उसके बारे में चिंतित था मैं उससे प्रेम करता हूँ और मैं जानता हूँ यदि ये ऐसे ही जारी रहता है प्रबू आने में देरी करता है क्योंकि जल्दी या देर से हमें एक दूसरे को उपर उठाना होगा लेकिन अब ये रैप्चर को आधात नहीं पहुचाएगा समझे नहीं उसके बाद वे पहले आएंगे उनके पास स्वभाग्य था जो चले गए हैं वे पहले आएंगे देखा देखा हम जो जीवित हैं और बने रहते हैं प्रभू के आगमन के लिए वे जो स्वई हुए हैं उन लोगों के लिए बादित या रुकावट नहीं होंगे परमेशर की तूरी फुकी जाएगी मसी में जो मरे हैं वे पहले जी उठेंगे फिर जब हमारी आँखें हमारे प्रिये जनों को देखती हैं तो हम एक पल भर में पलक जपकते ही बदल जाएंगे और उनके साथ एक साथ उठा लिये जाएंगे देखा जो लोग पहले जाते हैं वे जीवित लोगों से ज़्यादा सभागे प्राप्त लोग हैं जैसे ही मैं तेल भरने के इस्तान से बाहर निकला तब ग्यारा बजे थे पवितरा आत्म ने मुझसे कहा उसके बारे में चिंता मत करो तुम फिर से सडक पर उससे अपना हाथ मिलाओगे और वो कलीसया में आएगा वो मनिश्य जो नब्बे वर्श का है मर रहा है जब मैं लीमा के इस्पिताल में उसकी पतनी और उसके प्री एजनों से मिला तो उन्हों ने मुझे उसकी परिस्तिती के बारे में बताया मैं अंदर गया उसे बहाँ पर देखा उसने कहा लेकिन उसके साथ कुछ तो अजीब बात हुई कहा वो ग्यारा बजे से ठीक होकर बदलना आरम हो गया है ठीक है और मैं प्रबू ने उन लोगों को बहुत सारी चीजे दिखाई थी वे जानते हैं कि मैंने बस इतना कुछ नहीं बताया क्योंकि उन्होंने मुझे पहले ये बताया था वो बदलना आरम हो गया है वे जानते थे कि मैं उन्हें सच बताऊंगा सो पिछले रवीवार जब मैं लूइस विले में ब्लू बोर कैफेटेरिया में जा रहा था जहां तक मुझे लगता है कि इस सबा के 80 परसिशत लोग रवीवार की दोपर को भोच के लिए इखटा हुए थे तो मुझे सड़क पर आते हुए किसने देखा मैं उको बताता हूँ मेरा हिर्दे व्याकूल हो गया जब मैंने अपने भाई डौज को सड़क पर आते हुए देखा बिलकुल वैसे ही जैसे उसने बताया था मैंने सड़क पर उससे हाथ मिलाया तब मैं यहां पिछले रविवार की रात के लिए वापस आ गया और एक तके विशे पर बात की समय के चिन्न का एक होना तो और फिर वह उसे पूरा करने के लिए लेकर आया बस उसने जो कहा और यहां वो आज कलीसिया को यहां हमारे द्वारा तयार करता है परमेशन के अनुगरे के एक चिन्न की रूप में तब तम्बू के नीचे उससे हाथ मिला रहा था वो आक्सिजन तम्बू के नीचे था मैंने कहा भाई डॉच तुम ठीक हो जाओगे मैं आपको फिर से कलीसिया में देखूंगा यह यही यवायो केता वाला वचन है देखा वहां वो कलीसिया में बैठे हुए है ठीक यहां अभी बाई डॉच यदि मैं गलत नहीं हूँ तो वो सेवक मैं जिसके बारे में बात कर रहा था कुछ च्रण पहले पवीतर आत्मा वहां आया और इन सारी चीजों को प्रगड़ किया उसे बताया ये कैसे हुआ और उसे बताया कि उसने क्या किया है ये कैसे घटित हुआ ये कैसे पूरा हुआ तब से लेकर जो कुछ भी होते आ रहा है यहां तक कि उसके परिवार का चाल जलन और उसके बारे में सब कुछ और उसे बताया कि यह पूरा हुआ है और वो सेवक ठीक यहां पर दाए हाथ पर बैठा है क्या आप केवल अपने हाथ को उपर उठाएंगे श्रीमान वे रहे वहाँ वो और उनकी पतनी बिल्कुल ठीक ठीक अभी यहां भाई डौज बेठे हैं अभी ठीक वहाँ पर ओ प्रबू क्या वो अद्बुत नहीं है वो बाते जो थी जो हैं और जो होने वाली है एक, दो, तीन गवाईयां वे चीज जो थी जो आपने किया है वे चीजें जो अभी जारी है और चीजें जो होने जा रही है और हर समय बिल्कुल बिल्कुल वचन के अनुसार है यह केवल परमिश्वर ही कर सकता है ओ, क्या हम इन चीजों के लिए सबसे ज़्यादा खुश नहीं है अब मेरा थोड़ा अतिरिक्ट समय लेने का जो कारण था बिली को अपनी पत्नी और बच्चे को लाने के लिए जाना था और उसने कहा पिटा जी प्रचार शुरू मत करना जब तक मैं वापस नहीं आ जाता तो मैं सोचता हूँ कि वह अब वापस आ गया है और किसी भी तरह से मेरे पास बहुत समय है और मैं कोशिश करूँगा आपको यहाँ पर बनाए रखकर इन चार घंटों तक नहीं ठकाऊँ और इसे 35-40 मिनट का प्रचार बनाऊँ आप देखें और इसे बनाए रखने की कोशिश करूँ और मैंने शिकागो में एक बार टिपनी की थी मैंने इसे 30 मिनट या कुछ 25 मिनट में पूरा किया और पिछले रविवार की रात को केवल 45 मिनट में पूरा किया था बिली ने कहा आप वास्तों में उन्नती कर रहे हैं पिटा जी मुझे एक तरह से इसके लिए आप पर गर्व है ठीक है हो सकता है आज सुबहे इसे कुछ रविवार की स्कूल की तरह बनाने के लिए मैं आपको ज़्यादा समय तक नहीं रोके रखूंगा फिर आप बाहर जाकर और अपना दोपर का भोजन कर सकते हैं और प्रातना करें और आज रात की चंगाई की सवा के लिए वापस आ जाएं हम आज राट प्रात्ता की पंक्ती बनाएंगे और बिमारों के लिए प्रात्ना करेंगे अब यदि आप यहीं कहीं कोई भी कहीं भी किसी व्यक्ति को जानते हैं जो बिमार है और प्रात्ना करवाना चाहते हैं तो आप उन्हें आज रात यहां लेकर आएं समझे यदि आपको उन्हें किसी भी तरह से लेकर आना है तो उन्हें यहां लेकर आएं समझे यही मुख्य बात है कि उन्हें आज रात यहां पर लेकर आएं हम सबी एक साथ मिलेंगे इसी तरह से लोगों के बुलाने पर लोगों के पास जाना मुश्किल होता है एक इस्तान के बाद दूसरे इस्तान पर जाना तो आप किसी को छोड़ देते हैं और वहां एक को खराब मैसुस होता है लेकि यदि मैं इन सब को एक इस्तान पर ला सकता हूँ तब मैं उनके लिए प्रातना कर सकता हूँ अब यदि आप यदि लोग प्रातना करवाना चाहते हैं वे आप कहते हैं क्या वे चाहेंगे ओ निश्चे ही उनके लिए प्रातना की जाएगी उन्हें यहां लेकर आए परमेशर चाहता है हम यहां पर सभी के लिए प्रात्ना करने के लिए होंगे अब आईए आज सुबह एक जाने पेचाने पुराने वचन में जाएंगे जहां मैं कल रात को जल्दी से उड़ गया मैं बहुत नीन में था और इसके साथ बताने के लिए कुछ और वचनों को लिखा और एक तरह से सम्मान पूरक लेते हुए मैंने कुछ भाईयों को एक बार कहते सुना इस वचन का प्रयोग करें और मैंने सोचा मैंने इसे लिख कर रखा मैंने सोचा ठीक है मैं सोचता हूँ कि मैं इसे लिख कर रख दूँगा क्योंकि ये काम में आ सकता है हम कई बार ऐसा करते हैं मैंने देखा आप में से भोटों के पास कागज का एक टुकड़ा होता था और एक सेवक कुछ तो कह सकता है और फिर आप उस मुख के बात तक पहुशते हैं तब कुछ तो आपके अंदर खुलना आरम होगा और फिर यदि पवित्र आत्मा से कर रहा है तो आप ठीक वहाँ उसी बिंदू के ऊपर एक संदेश को बनाना आरम कर देंगे प्रभू के लिए एक संदेश और यह अच्छी बात है मैंने सभाव में देखा है जहां कहीं भी आप जाते हैं बस प्रचारक और लोग लिखते रहते हैं यह ठीक बात है हम यहां हैं यही है वो जिसके लिए हम यहां पर हैं ताकि इन मार्गों पर साथ ही एक दूसरे की सायता करने की कोशिश करें और अब प्रकाशित वाक्या के टीसरे अध्याय को खोले कलीशिया काल पर कलीशिया काल को दोराते हुए लेकिन अब हम वहां पर हैं जी हां मैं इस एक वचन को ले सकता हूं और पवितर आत्मा के साथ इस पर एक सो वर्ष के लिए प्रचार कर सकता हूं और कभी भी इस में से उस बात को बाहर ने ला सकता हूं क्योंकि इस एक वचन में बाइबल के सभी अन्य वचनों की तरह ये सब एक सा जुड़े हुए हैं और मैं इस विशे को आज सुबह लेना चाहता हूं मैं कैसे जै पा सकता हूं अब मैंने इसे चुना क्योंकि मैं सोचता हूं यह एक ऐसा समय है कि हमें कभी भी बेदारी की आत्मा को मरने नहीं जेना चाहिए हमें बेदारी में बने रहना होगा लगाता जागरत हर दिन पालुस ने कहा कि उसे रोज मरना है जिससे मसी जीव सके और हमें कभी भी उस बेदारी को हमारे अंदर मरने जेना नहीं चाहिए अब प्रकाशित वाक्य तीसरा ध्याए और 21 पत के साथ आरम करते हुए हम इसे पढ़ते हैं जो जैपाए मैं उसे अपने साथ अपने सियासन में बैठाओंगा जैसे मैं भी जैपाकर अपने पिता के साथ उसके सियासन में बैठ गया जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलिशिया से क्या कहता है क्या आपने ध्यान दिया उसकी विवस्ता को देखा मेरे साथ मेरे सियासन में बैठेगा ना ही मेरे सियासन पर मेरे सियासन में यही उसके अधिकार में है समझे और वहाँ जैसे मसीश शाशक करने वाला है इस समय पर सियासन का शाशक करने वाला जो परमिश्चर का पूर्ण अधिकार है वैसे ही कलिशिया उसके साथ रहेगी दुलन उसके साथ उसके सियासन में होगी संपूर्ण अधिकार में समझे ना ही मेरे सियासन पर लेकिन मेरे सियासन में देखो जहां तक उसका अधिकार होता है एक सियासन में एक अधिकार होता है और एक अधिकार बस वहां तक होता है जहां तक उसकी सीमाई पहुचती है और यह अनंदकाल से अनंदकाल तक है जरा इसके बारे में सोचो अब जब हम इसका अधिन करते हैं तो इसका मेरा उदेश के वाल आप लोगों के साथ यहां आकर मिलना नहीं है जो मुझे ऐसा करना अच्छा लगता है लेकिन यदि मुझे ऐसा करने का मौका मिलता है तो मैं आपके घर आऊंगा और आपके साथ हाथ मिलाऊंगा और आपसे बात करूँगा और बेटकर आपके साथ रात का भोजन करूँगा और पेड़ की जाया के नीचे और बात करूँगा और कुछ समय की संगती करूँगा लेकिन जब हम यहां पर आते हैं, हम यहां एक विशिश उद्दिश के लिए होते हैं यह सुधार का घर है, यह सिहासन है, यह परमिश्र का सिहासन है और न्याय परमिश्र के घर से आगे जाता है और यहां वो जगह है जहां हम एक साथ आते हैं, एक दूसरे के साथ प्रेम में इखटा होते हैं, क्योंकि केवल मसी लोग ही प्रेम कर सकते हैं, लेकिन यहां हम पवित्रा आत्मा के एक नैत्रतों के नीचे हैं, पवित्रा आत्मा हमारे बीच है और हम यहां पर हैं हमारे बीच का लेखा लेने के लिए यह देखने के लिए कि कहा हमारी छोटी छोटी गलतिया हैं, हमारी कमिया और हम किस तरह से समझ सकते हैं कि हमें कहा होना चाहिए, हमें कहां पर अभी होना चाहिए था, हम कहां पर हैं और कहां हमें होना चाहिए, और यही है वो जो हम अध्यन करते हैं सेवक अपने लोगों के लिए उनुस्तानों पर अध्यन करते हैं जब वे लोगों को कमियों में देखते हैं तब वे उस पर बोलना आरम करते हैं अब जल्द ही मैं सोचता हूँ कि कलीसिया हो सकता है इस समय पर एक कदम थोड़ा और उपर जाना चाहिए आज सुबह मैं से करने की योजना नहीं कर रहा हूँ इन चीजों को दिखाते हुए लेकिन मैं सोचता हूँ जल्द ही परमिशन ने चाहा तो इस से पहले हम उन तुरियों पर प्रचार करें मैं चाहता हूँ मैं कलीसिया को एक ऐसे कुछ बातों को लेकर आँ जिसे आपको जानना चाहिए मैं अब सोचता हूँ और अब हम इस पर बात कर रहे हैं जै पाना वो शब्द जै पाना निश्चित रूब से आप जानते हैं कि इसका मतलब क्या होता है आपके पास जै पाने के लिए कुछ तो होना है और यह कलीसिया काल जिसे पवित्र आत्मा यहां पर जिसके बारे में बता रहा है लॉद्किया कलीसिया काल में जैसा कि हम अभी इसमें से होकर रह रहे हैं एक फटकार की अवशक्ता है लॉद्किया को फटकार किया जाना था क्योंकि यह मसी के प्रती भिन्न है इसने उनके युग में मसी को बाहर रख दिया था और मसी बाहर था और वापस अंदर आने की कोशिश कर रहा था जो प्रेम है और उसे अपने घर से बाहर रखने के बाद वो वापस अंदर आने की कोशिश कर रहा था और कहा वह जो दौर को खोलेगा मैं उसके पास आऊंगा समझे कलिस्या ने पूरी तरह से उसे बाहर रखा था लेकिन अब ध्यान दे उसकी पुकार यहां कलिस्या के लिए नहीं है वो जो जय पाता है देखा नहीं कलिस्या वो शी वो कलिस्या होगी देखो कलिस्या देह लेकिन यह वो ही जो जय पाता है वो व्यक्तिगत होगा जो अब जय पाएगा और लौत किया उस कलिस्या के पास आ रहा था अब हम तब देखते हैं जानते हैं कि यह लौत की अकाल है और यह जानते हुए कि इस काल को परमिशर से एक तेज फटकार की आवशकता है इसे एक तेज फटकार की आवशकता है और जब हमारे याजक लोग बहुत धीले से और हलके से लेने वाले होते हैं जैसे हमारे कुछ बुजर्ग दादा जी उनके पोतों के लिए होते हैं वे जो भी कर रहे होते हैं वो सही है और वे हैं इसके लिए इतना कुछ कहा गया है कि परमिशर इतना भला परमिशर है इतना तक वे परमिशर को बस एक बड़ा हलके से बात को लेने वाला दादा जी बनाने की कोशिश करते हैं आप समझे लेकिन वो ऐसा नहीं है वो एक पिता है और धर्मिक्ता का पिता है सुधार का पिता है और प्रेम हमेशा सुधार करता है देखा प्रेम सुधार करता है कोई फरक नहीं पड़ता कि ये कितना अधिक चोट पहुचाता है ये फिर भी सुधार करता है एक सच्ची माँ अपने बच्चे को सुधार करेगी, एक सच्चा पिटा सुधार करेगा, देखा यदि आप केवल धीले से और हलके से बात को लेने वाले हैं और इसे होने मैं एक दिन वहाँ नहाने जाने के लिए एक पुराने एक नीचे पड़े हुए पेड़ के गटे में से होकर पार जा रहा था या जिसे खोकला पेड़ जो अंदर से खोकला होता है कहा जाता है और मैं इस पेड़ के गटे पर कुदा बार से तो यह अच्छा लग रहा था एक पुराने भरे हुए पेड़ के गटे की तरह लग रहा था लेकिन जब मैं उस पर कुदा ओ इसका एक बड़ा हिस्सा तूट कर गिर गया यह पूरी तरह से सड़ा हुआ और हलका था मैंने कहा इसी तरह से मसी लोग बनते जा रहे हैं वे पाप अपरादों में इत्टे समय से मरे हैं इत्ता तक की वे हलके बन गए हैं वे कुल मिला कर वजन को नहीं सभाल सकते हैं वे नहीं जानते कि जैपाने का मतलब क्या है और फिर मैंने इस विशे के बारे में सोचना आरम किया जैपाना आप में जीवन को बनाए रखता है जब जीवन भार चला गया तो यही है जो उस पेड़ के गटे की उस परिष्टिती मिलाता है देखा और इसे पहले से भी बत्तर बना दिया जब यह डाली से जुड़ा हुआ था जहाँ पर जल था और फिर वहां आप एक मसी को लें जिसे एक मसी होना चाहिए परमेशर का जीवन उसमें से बाहर निकाल दें और वो अनुभव मसी की सेवा करने का आनन और एक कली से में रहना जहां पर ऐसा चल रहा है वो तुरंथी तब दो गुना संड़ने लगेगा बिल्कुल जो ठीक इन चीजों की नीचे जी रहा होता है इसलिए यदी हम समय के संदेश के पीछे चलने की कोशिश कर रहे हैं या कम से कम संदेश के इस भाग को तो हमें निरंतर मसी के जीवन में जीना चाहिए समझे क्योंकि यदी ऐसा नहीं होता है तो वहां ऐसे ही पड़े रहते हैं और जानते हैं कि ये चीजे जिने आप करना चाहते हैं और आप उसे नहीं करते हैं बाइबल ने कहा जो अच्छा करने के लिए जानता है और उसे नहीं करता उसके लिए पाप है तब आप हलके से लेने वाले सड़े हुए बन जाते हैं जब आप परमिशल के जीवन से अलग हो जाते हैं तो आप में जो कुछ भी है उसके साथ संगर्श करें ताकि मसी के जीवन में बने रहें जिसे आप फल लाने वाले बने हम इस युग को देखते हैं जिसमें हम रह रहे हैं यह सारे युगों में सबसे एक शान्दार युग है यह लात्ता किया जो equipment सारे कलिसिया युगों में से एक सबसे शांदार युग है क्योंकि ये समय का अंत होना है और अनंतता का मिश्रित होना है और फिर ये सबसे बड़ा पाप से भरावा युग है इस युग में पहले से भी कहीं अधिक पाप है और शेतान की शक्तियां के विरूद लड़ना किसी भी युग की तुलना में कहीं गुना अधिक कठिन है देखा यहां पहले आरम के युग में एक मस्ट पाप है अधिक कर सकता है एक इलिशिया या मस्ट से सम्बंद रखने पर उसकी गोशणा कर सकता है और इसके लिए उसका सर काटा जा सकता है उसे मारा जा सकता है और वो उसके कश्ट से छुट कर और तुरंथी परमिशर से मिलने जा सकता था लेकिन अभी वो शत्रू कलिसिया के नाम पर आया है और यह बहुती भर्माने वाला है यह सबसे बड़ा भर्माने वाला युग है जब मसी ने ऐसा कहा अंदिम दिनों में दो आत्माएं यह इतनी करीब होंगी इतना तक कि यदि यह संभा हो सकता तो यह चुन हो को भी बर्मा दे देखा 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 याद रखें मसी ने अंतिम दिनों के लिए चुने वे लोगों की बात की थी समझे यदि यह संभा होता तो यह उस चुने हो को भी भर्मा दे बहुत ही नजीक लोग वैसे ही जीते हैं लोग एक साप पवित्र जीवन जी सकते हैं पाप से भरा नहीं ना व्यविचारी और ना शरावी और जूटे जुवारी वे उससे उपर जी सकते हैं और फिर भी वे इसके साथ नहीं हैं यह वो जीवन का यूग है मसी का व्यक्ति का जीवन जहां उसके शरीर का जीवन है रसायन जो उसके अंदर था सबसे पहले धर्मी करण के नीचे पानी का बप्तिस्मा दूसरा नए जनम के नीचे जो वेसली का है पवित्री करण जो शुद्ध करता है और तीसरा पवित्र आत्मा के बप्तिस्मा के नीचे सेवा के अंदर उस पवित्र हुए पात्र को डालता है उस शब्द पवित्र होना का अर्थ होता है या एक मिश्रित युनानी शब्द है जिसका अर्थ होता है साब किया गया सेवा के लिए एक और अलग किया गया सेवा के लिए अलग रखा गया है अब पवित्र आत्मा इसे सेवा में रखता है देखा और हम देखेंगे जब वो अशब्द आत्मा मनुष्य में से चली जाती है तो वो सूखे इस्तानों में चलता है बिलकुल ऐसा ही कलिसया ने किया है बेप्टिस मेथोरिस जो पवित्रता में विश्वास करते थे उसके बाद एश्व ने कहा अशब्द आत्मा जो बाहर निकल गई इस कलिसया दे में वो वापस लोट आती है और देखती है घर को सजाया गया जाड़कर साब किया गया है शुद्ध रहना साब जीवन है अच्छी बात है लेकिन उसके बाद यदि वो घर भरा नहीं गया है कबजा नहीं हुआ है तब वो साथ अन्य दुष्ट आत्में जो वो पहले था उससे भी बत्तर और इस इस्तान का अंटिम पड़ाओ या ये पहले इस्तान में था उसकी तुलना में साथ गुना बत्तर होता है वे लूथरन से भैतर बने हुए थे उसकी तुलना में इसे होना है ताकि वे उस प्रकाश को प्राप्ट करें और वे इसका अनुकरन करने से चूक गए वैसी ही पेंटिकोस्टल करेंगे देखो आप जानते हैं कि मेरा क्या बतलब है घर को सजाया गया है चैसा कि मैं किसी से एक दिन बात कर रहा था कहा वे बहुती सावधान रहते हैं यहां तक की बहुती पवित्रता का जुंड होली गोस्ट कहकर नहीं बोलते हैं होली गोस्ट क्योंकि वे खुद को पेंटिकोस्टल के साथ पैचान देते हैं जब ऐसा करते हैं वे कहते हैं होली स्परिट देखो वे होली गोस्ट कहने से हटते हैं क्योंकि पेंटिकोस्टल वे आम लोग बस इसे वही कहते हैं जो बाइबल कहती है होली गोस्ट जबकि होली गोस्ट और होली स्परिट एक ही बात है लेकिन वे इसके बारे में बहुत साधान रहते हैं वे उनके साथ अन्य भाशा बोलने वाले लोगों की पैचान नहीं देना चाहते हैं और यही पवीतर आत्म स्वयम है देखा तब क्या हुआ जब वो शत्रू जो पवीतरी करण के नीचे से चला गया जिसे साप किया गया था वो वापस लोटा और पाया कि घर पवीतर आत्म से भरावा नहीं है अब कलीसिया की इस्तिती ऐसी है कि वे कलीसिया के संगठन के साथ विश्व परिशत के साथ जुड गई है और अब यह एक इस्तिती में है जो इसे रोमन कैथोलिजम और बाकी सबी के साथ जोड़ता है और अब यह उससे भी साथ गुना और भी बत्तर है जब यह लूथरन वाद से बाहर निकले थे यही है जहां मनुश इसे ले ले लेता है और फिर लॉट किया कलीसिया काल की और देखें पवीतरा आत्मा को पाने के बाद और इसके बीच में परमिश्र की आत्मा और ग्यान के साथ थे और इसके बाद इसके द्वारा परमिश्र के कामों को इंकार किया गया और इसे एक दुष्ट काम कहने लगे फिर इसके बारे में क्या यही है जा मसी को अपनी स्वेम की कलीसिया से बाहर रखा गया देखा इसने कभी भी उसे कलीसिया में तब तक नहीं दिखाया जब तक यह लोटकिया के लिए नहीं आ जाता और जब वो लोटकिया पहुचा तो उसे अपनी ही कलीसिया से बाहर रखा गया था वापस लोटने की कोशिश कर रहा है अब देखो धर्मी करण ने उसे कभी भी अंदर नहीं रखा पवितरी करण ने केवल उसके लिए इस्तान को साब किया लेकिन जब पवितरा आत्मा का बक्तिसमा आ जाता है तो उसने उसे लोगों में रखा और अब उन्होंने उसे बाहर कर दिया जब उसने खुद को संप्रदाय से सहमत नहीं होता है अब क्या आपने समझा कि उन्होंने उसे बाहर रखा हम इस दुरानु भूती टैली फिती के साथ कुछ लेना देना नहीं रखना चाते या तो एक शैतान है या जोतिश विद्या है या देखा वे नहीं सैमत होते हैं आखे हैं और नहीं देख सकते हैं कान हैं और सुन नहीं सकते समझे परमिशर केवल उनकी आखे खोलता है जिसे वो चाएगा वो कठोर होता है जिसे वो कठोर करता है जिसे वो चाता है और उन लोगों को जीवन देटा है जिसे वो चाता है यही है जो वचन ने कहा अब हम इस समय को देखते हैं कि जिसमें हम है इस पड़ाव में और हम देखते हैं कि यह क्या था और पवितर आत्मा उस युग को फटकार दे रहा है जिसने उसे बाहर रखा है लेकिन उस सब में क्या आपने ध्यान दिया वो जो जय को पाता है यहां तक कि उस संसारिक दुष्ट कलिसिया की युग में वो जो जय को पाता है हम यहां पर पाते हैं कि परमिशर के पास हमेशा ही जय पाने वाले लोग थे उसके पास हर एक युग में जय पाने वाले लोग थे वहां हमेशा ही हर समय हर युग में धर्ती पर यह रहते आए हैं परमिशर के पास हमेशा ही कोई तो था एक धर्ती पर गवा के रूप में जिसे वो अपने हाथ पर रख सकता है वो कभी भी गवा के बिना नहीं रहा है हाला कि कभी-कभी एक ही केवल होता है लेकिन अब किसी को तो जय पाना है पुराने समय के संतों की तरह और एक बहुती भला मनुश्य एक विद्वान कह रहा था साथ मोहरों के बाद उसने कहा भाई ब्रणम आप एक टैपिस्ट मेरा मतलब चिन्नों को अध्यान करने वाले या अनुवादक है टैपलाजिस्ट उसने कहा आप संसार में कलीसिया को एक रूप से कैसे रेप्चर में रखने जा रहे हैं बिना मासंकट के समय के उसने कहा आप देखें यदि ये एक नमूना है तो वहा होना चाहिए वहाँ ये दिवा विरोधी है तो इसका एक नमूना होना है उस विरोध को वहाँ से आने के लिए एक नमूना होना चाहिए और जो कुछ भी मैं कहता हूँ ये सच है एक नमूना है इसका एक नमूना है आपके पास एक चाहिए है और बाइबल ने कहा पुरानी चीजे आने वाली ने जीजों की चाहिए थी उसने कहा लेकिन अब आप पुराने नियम को एक चाहिए के रूप में लेते हैं अब उसने कहा आप इस कलिस्या के साथ क्या करने जा रहे हैं यह मनुष्य आता है एक बड़ा मनुष्य एक बड़ा शिशक जो मेरा एक जिगरी मित्र है जो बहुत ही भला मनुष्य है और वो एक प्यारा भाई है मैं भाई के विरोत में एक शब कहने की हमत नहीं करूंगा कुछ भी हो मैं नहीं करूंगा एक तरह से एक मसीगी नाई, मैं इसके विरोत में कुछ भी नहीं कहुंगा, वो उस विशह पर मुझसे सहमत नहीं है, लेकिन वो मेरा बव मुल्य भाई है, हम एक साथ भोजन करते हैं, और ओ, वो बस एक आकरशन वक्ती है मैं उसकी पत्रिका को लेता हूँ, इसके लेक को पढ़ता हूँ, और मैंने उसके लेकों में से बहुत कुछ लिया है, जो मैंने उसके लेकों में पढ़ा है, उसे कहते सुना है वो एक अच्छा मुनुश्य है लेकिन वो बस मुसे सहमत नहीं हो सकता है मैं उसकी इमानदारी की सराना करता हूँ हाला कि वो बस इन बातों को आसानी से नहीं लेता है कि बस उसे सहमत हो जाए जो कुछ भी आप कहते हैं उसके पास अपना दर्ण विश्वास है और वो इसके लिए खड़ा है मैं इसकी सराना करता हूँ और वो एक भला मनश्य है ओ मैं शिश्चक या विद्वान नहीं हूँ लेकिन ये व्यक्ती शिश्चक और विद्वान दोनों है लेकिन मैं उसे सहमत नहीं हो सकता क्योंकि मैं ऐसे नहीं देखता लेकिन ये उद्वार से सम्मंदित नहीं है ये प्रभू के आगमन से सम्मंदित है वो देखता है कि कलिस्या को शुद्धी करण के लिए महा संकट के काल से होकर जाना है मैं कहता हूँ इश्यू के लहू ने कलिस्या को शुद्ध किया है समझे इसकी कोई आवशक्ता नहीं मैं विश्वास करता हूँ कि जो कलिस्या मा संकट काल से होकर जाती है वो संप्रदाय कलिस्या है लेकिन दुलहन नहीं जाती है क्या आप एक ऐसे इस्ट्री को चुनेंगे इससे पहले आप उससे विवा करें आपको पहले शुद्ध होना था मसी की दुलन चुनी हुई है और वो निर्वाचित है और वह परविश्वर की दुलन है इस्व मसी की दुलन और अब उसने कहा आप उसे कैसे नमूना देंगे यदि वो दुलन आगे जाती है उपर जाती है इससे पहले की मासंकट के काल से होकर जाए कहा मेरे पास वचन है जो आपको दिखाता है कि कलिशिया मासंकट काल में है मैंने कहा तब छटवी मोर को पड़ें बस इतना ही वो ठीक वहाँ मासंकट के काल के नीचे है लेकिन देखें ठीक इससे पहले दुलन चली गई है देखा वो उस समय पर महिमा में होती है उसके पास शुद्धी करण नहीं है देखा वो जो मुझ पर विश्वास करता है उसके पास अनंत जीवन है और वो दोशी या न्याए में नहीं आएगा लेकिन मिर्त्यू से जीवन की ओर चला गया है मशी ने प्रतिक गया दी कि हम न्याए पर खड़े भी नहीं होंगे सो उसने उदारता से मेरी जगए को ले लिया जब तक मैं पूरी तरह से आजात नहीं हो गया जब मुझे शमा कर दिया गया तो मैं शमा किया गया हूँ कैसे वो मुझे गिर्वी रखने के दुकान से बाहर ले जा सकता है उसके पास एक साफ रसीद है आमीन इश्यू मसी के लव से लिखी गई देखा अब उसमें जहां हम आते हैं उसने कहा अब आप उसे कैसे पाएंगे चुनी हुई दुलन को अलग करेंगे जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं आप इसे कैसे एक नमूने के तहट रखने जा रहे हैं मैंने कहा बहुत अच्छा मैंने कहा यहां है यह अब मती 27 अध्याय और 59 पद में यदि हम मैं से पढ़ता हूं और तब हम हमें यही पता चल जाएगा तब हम देखते हैं यह नमूना था या नहीं यह चुनी हुई दुलन है मती 27 अध्याय और 59 पद तो ठीक है हम इसे पढ़ते हैं हमारे प्रभू के क्रूस पर चड़ा जाने पर और देखो मंदिर का पर्दा उपर से नीचे तक फट कर दो भाग हो गया अब वो नियम था वो नियम वहां समप्त हो गया क्योंकि पर्दे ने पर्मेशर के पवित्र चीजों से सभा के लोगों को अलग रखा था केवल एक अभिशिक्त याजक वहां अंदर चला जाता और यह वर्ष में एक बार होता था क्या याद है अब पर्मेशर अपने खुद के हाथ से ध्यान दे उपर से नीचे तक नीचे से उपर तक नहीं या कुछ 40 फूट उचा था जान दे नीचे से उपर तक नहीं लेकिन उपर से नीचे तक ये दिखाता है कि ये पर्मेशर के द्वारा किया गया है पर्दे को दो भाग में चीर दिया फिर यदि कोई भी जो भी चाहे आ सकता है और उसकी पवित्रता का भागी जार हो सकता है समझे तो ठीक है उपर से नीचे तक फटकर दो टुकडा हो गया और धरती डोल गई और चट्टाने तड़क गई और कबरे खुल गई और सवे पवित्र लोगों की बहुत लोथे जी उठी और उसके जी उठने के बाद वे कबरों में से निकल कर पवित्र नगर में गए और बहुतों को दिखाई द यह वो चुनी गई है वो दुलन ना ही उस समय पर वो सारी यहुदी कलीसिया उपर आती है उन सभी ने एक समान बरिजान को चड़ाया वे सभी मेंने के बाहे हुए लोग के नीचे थे लेकिन एक चुना हुआ जुन्ड था और वो चुनावा जुन्ड जैसे ही वो घटना घटित होती है जिनोंने वास्ताव में सच्चाई से इसका विश्वास किया था अब मैं इस शब्द पर आ रहा हूँ जै पाना अब पकड़े रहना ये जिनोंने वास्ताव में जै पाई थी सच्चाई से उसी भेट को चड़ाते थे जो बाकी की लोग चड़ाते थे लेकिन सच्चाई से संसार की चीजों पर जै पाई थी जब उनके लिए संतुष्टी की भेट साही रिती से तैयार की गई थी वे स्वर्ग में थे तब तक के लिए जब तक उस समय में इसे नहीं दिखाय जाता है जब वो समय तैयार किया गया उन्होंने जै पाई थी और विश्राम कर रहे थे सो रहे थे देखो बहुत से लोगों के शरीर उस मिट्टी में सोय हुए है देखो सोय हुए अब यदि हमारे पास समय होता था तो हम दानियल के पास वापस जा सकते थे जब दानियल जो कि चुना हुआ था उसने जै पाई थी और उसने कहा दानियल पुस्तक को बंद करो क्योंकि तुम अपने बड़े जुन्ड में विश्राम को पाऊगे लेकि जब राज़कुमार आएगा जो लोगों के लिए खड़ा होगा तो तुम उस बड़े जुन्ड में खड़े रहोगे यहां है यह दानियल परमिशर के इस भविश्यक्ता ने अंत की समय को आते हुए देखा और उसने कहा दानियल तुम उस दिन पर बड़े जुन्ड में खड़े रहोगे और यहां वो था उपर आते हुए सारे इस्राइली नहीं लेकिन इस्राइल के दुलन का नमूना अब बाकी का इस्राइल उपर नहीं आता है जब तक सारवजनिक पुनृता नहीं होता है और अब प्रभू एशू के आगमन पर जो वास्ता में उनके आगमन से प्रेम रखते हैं वो इसके लिए जी रहे हैं जब वो आकाश में उपस्तित होता है तो कलीसिया जो मसी में मरी है जिलाई जाएगी और वे पल भर में बदल जाएंगे उन में से बाकी के इसके बारे में कुछ भी नहीं जानेंगे याद रखें शहर में उन लोगों को दिखाई दिये देखा वो रैप्चर इस तरह से होगा हम एक दूसरे को देखेंगे और हम उने देखेंगे बाकी का संसार उने नहीं देखेगा वे दूर उठा लिये जाएंगे जैसे एक गुप्त में हो रहा होगा उस समय के लिए रुके हैं उसके बाद उस मैमा में शर्श अताप्दी के लिए धर्ती पर लोट आएंगे फिर हजारों वर्ष बाकी के मिर्थ एक हजार वर्षों तक नहीं रहेंगे और फिर सर्वजनिक पुन्रुथान आता है जा सभी इस्रेली उपर आ जाते हैं और वहां देखो बारा प्रिडित बारा आधरनी प्रधान सारे प्रजिनित्तित्व करते हैं और हम अभी तक कभी भी वहां नहीं पहुचे हैं हो सकता है पर्मिशन ने चाहा तो हम इस नए नियम में पाएंगे कि कैसे यशब पत्थर की दिवारें और बारा पत्थर, बारा फाटक, बारा नीव इसका प्रधिनित्तित्व किया गया है यहां पर वे बारा सियासन पर हैं, उनके समय के संदेश वागदूत, उन लोगों पर न्याय करने के लिए जिनोंने उनके संदेश को ठुकरा जिया था आमीन, वहां पर वो मान गड़ी उपर आती है जी हां, क्या है दिन है, क्या ही समय है, जिसमें हम जी रहे हैं, हमें किस तरह से इसकी जाज करनी चाहिए, कलिसिया अब हम इन आने वाले बातों के बारे में बात करते हैं, जो होने वाली है, अब आज आये यहां वापस आते हैं, और देखते हैं, खुद को जाज कर और देखें, कि हम विश्वास में सही हैं या नही हैं अब आये कुछ समय के लिए, कुछ जै पाए हुए लोगों के लिए बात करें, नू के समय के दिनों में जिसे इश्व मसी के द्वारा आज के जैसे होने का नमुना बताया मुझे लगता है कि दस मिनट हैं, अब मैं आदे घंटे का समय लूँगा, मैं अपना पहला अपना अभी आरम कर रहा हूँ, मैं उन में से कुछ बातों को छोड़ दूँगा, यदि मैं कर सकता हूँ तो, और लूँगा जो नू के समय में जो आज का नमुना है, इश्यू ने उसका उलेक किया और कहा, जैसा कि यह नू के समय में था, वैसा ही मनिशे के पुत्र के आने पर भी होगा, नू के समय में वैसा ही यह मनिशे के पुत्र के आने पर होगा, ध्यान दे, वहां सारे पुराने रूरिवादी लोगों का संसार था, संभवत है, लाखों लोग थे, वहां आठ जै पाने वाले थे, आठ लोग जै पाने वाले हुए, जो सच्छे असली जै पाने वाले थे, नुह के तीन पुत्र और उनकी पत्नियां और नुह और उसकी पत्नी थे, आठ जै पाने वाले जिन्होंने उचिस समय पर जहाद में प्रविश किया, उन्होंने इसे कैसे किया, उन्होंने परमिशर के बचन को सुना, वे दर्वाजे के बाहर नहीं पाए गए थे, वे दर्वाजे के अंदर पाए गए थे, ओ मेरे प्रियमित्रों, उस दर्वाजे को बंध होने न दे, एशु ने कहा, जैसा कि ये उस दिन में था, वैसा ही ये मनुश्य के पुत्र के आने पर होगा, धन्यवाद भाई, वैसा ही ये मनुश्य के पुत्र के आने पर होगा, अब वहां कोई तो उस दरवाजे के बाहर पाया जाएगा उन में से कही लोगों के पास अच्छे इरादे हो सकते थे और कहा होगा किसी दिन यदि ऐसी बात घटित होती है तो हम भाई नू के साथ जाएंगे क्योंकि वो एक अच्छा विक्ति है लेकिन आप देखें यह केवल आट लोग ही अंदर पाये गए अब जोड लगा कर सोचें यदि आप ऐसे ही यामा भटक रहे हैं ढीले हो रहे हैं अंदर आ जाओ शिकरता से जल्दी करो क्योंकि दरवाजा किसी समय बंध हो सकता है और हमेशा ही परमेशर की अर्थ व्यवस्ता में एक जहाज रहा है नुह के जिनों में एक जहाज था उनके लोगों को बचाने के लिए नियम के दिनों में एक संदूख था, गवाई का संदूख, नियम के दिनों में उन्होंने संदूख का अनुकरन किया और अब वहां टीसरा समय काल है, नू के समय की तरह, लोट का समय, और अब ये समय, अब एक संदूख है और वह संदूक एक संप्रदाय नहीं है ना ही एक अच्छे काम है जो आप करते हैं ये एक आत्मा के द्वारा है रोमियो 8.1 हम सभी ने एक दे में बबतिस्मा लिया है उस राजय के अधिकार में एक आत्मिक बबतिस्मा कोई फरक नहीं पड़ता कितना अच्छा है कितना बुरा है जो भी हो आप पवित्रा आत्मा के बबतिस्मे के द्वारा उस राजय में है देखा इसी एक मात्र तरीके से आप जै पाते हैं यह सब कुछ बाएं हुए लगों के नीचे जै पाते हैं क्योंकि आप खुद से जै नहीं पा सकते हैं यह वो है जो आपके लिए जै पाता है आप विश्राम कर रहे होते हैं फिर मैं कैसे जानूंगा भाई ब्रेनम कि मैं उसमें हूँ देखो कि आप किस तरह का जीवन जी रहे हैं एक बार यामा देख लें देखें क्या यह अपने आप से आप में से बाहर आता है या क्या आपको तना होता है और खीचना पड़ता है देखो तब इसे आप कर रहे हैं लेकिन ऐसा करने की कोशिक मत करो क्या आपने कभी कोशिश की जी हां मत करो यह बस एक आस्तिन के छेद में छोटे बच्चे के हाट डालने की तरह है आप देखें वह बस उपर नीचे उसके उपर और वो बस सब कुछ करता है समझे वह ऐसे नहीं कर सकता है प्रिय अपने कोट को पहन लो वो इसे नहीं कर सकता है छोटे छोटे हाथ उपर नीचे यहां वहां जाएंगे यह आपके संतुलित हाथ को लेता है ओ मैं कितना खुश हूँ मैं बस पिता को अपना हाथ सौब सकता हूँ कहते हुए हे प्रबु एशू मैं वहां हाथ को नहीं डाल सकता हूँ आप मेरी साहता करें मुझे कोट पेनाएं मैंने कोशिश करना छोड़ दिया है केवल उसे इसे करने दें समझें यदि वो छोटा बच्चा कोशिश करता रहता है ओ मैं इसे कर सकता हूँ मैं कर सकता हूँ और वह बस हर कहीं हाथ डालता रहेगा वह से नहीं कर सकता ना ही आप कर सकते हैं ना ही मैं कर सकता हूँ लेकिन यदि हम शांत खड़े रहें और उसे इसे करने दें केवल उसे सौब दे यहाँ प्रभू मैं यहाँ हूँ बस मुझे कुछ नहीं करना है मैं सौबता हूँ आप मेरे हाथ को सही जगह पर डाले यही जीत है यही जैपाना है जिस चीज पर आपको जैपाना है वह आप स्वेम है आपके विचार, आपकी बाते और अपने आपको उसे समर्पित करना है उसने तुमारे लिए जै को पाया है वह मार्क को जानता है हम नहीं जानते लेकिन नो के समय में वहां आठ जैपाने वाले थे और यही है जो अंदर पाए गए थे वे अंदर पाए गए अब देखो मित्रो मैं सोचता हूँ वे से टेप कर रहे हैं क्या यह टेलिविजन पर होगा और नहीं मुझे शमा करना टेप में होगा जो भी आप करते हैं वे जो अब सुन रहे हैं और वे जो बाद में सुनेंगे देर हो चुकी है आपके पास अच्छा उदेश होगा लेकिन अंदर पाया जाना है अब संगर्शन करें ना ही जो चाहता है या जो दोड़ता है लेकिन परमिशर जिसे चाहे बस परमिशर को करने दें केवल अपने आप को उसे सौब दें और आगे चलते रहें एक सिद्ध संतुष्ट विश्वास के साथ कि जो परमिशर ने प्रतिक्या की है वो उसे पूरा करने में शक्षम है ना ही एक संस्था से जुणना दूसरी संस्था से इधर दोड़ना उधर और हर कहीं और इसे परक्षना केवल परमिशर को खुद को सौब दें और उसके साथ चलें शांती पूरवक्ष चुपचाप बिना रुकावट किये बस उसके साथ चलते रहें यह सई बात है यही है जो मैंने हमारे भाई को बचाया जो तब टूट कर रो पड़ा था समझे केवल उसे सौब दो वो यहां पर है वो ही है जो जानता है कि आपने क्या किया है और आपके ऐसा होने का कारण और इस तरह से करने का क्या कारण है वो सब वो आपके बारे में सब जानता है और उसने आपको अभी पीछे बताया है कि क्या करना है अभी मैंने कहा केवल एक ही बात है जो तुमें करना है बस जाकर इसे करें ऐसा है अपने सारे अतीत को भूल जाएं चलिए भविश्य के लिए जिएं महिमा और प्रभु की उपस्तिती में आठ जै पाएवे लोग उस दिन दानियल के समय में वहां चार जै पाएवे लोग थे जो आग और सीह की परिशा में खड़े हो सके थे अब हम परिशा के होने की अपिक्षा में है यह मेरे भाई के लिए भी वहां पीछे एक अच्छा सबक है वह जो परमिश्य के पास आता है उसकी पहले परिशा होने ही है परिशा होना किस से वचन से यही परमिश्य का परिश्य है क्या आप इसे विश्वास करते हो वो जो परमिश्य के पास आता है उसकी पहले परिशा होनी ही है तब यही के वल एक सची संतान को दिखाता है परिशा होना है और जब परिशा आती है आप जै नहीं पा सकते हैं जब तक आपको एक परिशा ना दी जाए और जब परिशा दी जाती है तो यह देखना है कि आप जै पा सकते हैं या नहीं और इशुने कहा जो जै पाता है उस परिशा में वो परिशा ही सबसे बड़ी बात है जो कभी आपके साथ होती है मैं सोचता हूँ ये वचन में लिखा गया है पत्रस ने कहा हमारी परिशा बव मुल्य सोने की तुलना में हमारे लिए अधिक मुल्यवान है या एक परिशा का समय है ये हमारे लिए एक अच्छा प्रमाण है कि जब हमारी परिशा होती है तो परमिशर हमारे साथ है क्योंकि परमिशर की सारी संतान की परिशा होनी है और परखा जाना है और दानियल एक मनश्य एक भविश वक्ता शर्दक मेशक और अबजनगो दानियल भविश वक्ता था और यही उस दिन की कलीसिया का आकार था मेरा मतलब है दुलन वहां बहुत सी कलीसिया थी उन में से 20 लाग वहां निकल गए लेकिन वहां यही वो जैपाने वालों का आकार था और उन जैपाने वालों को परिशा में डाला गया है और हर जैपाने वालों को परिशा में डाल दिया जाना चाहिए और जब उन्होंने कहा तुम उस बात को वापस लो जो वचन कहता है या तो आकी भटी में फेक दिया जाएगा उन्होंने सब कुछ इंकार कर दिया पर वचन को नहीं और जब दानियल को परिशा दी गई तो उसे वापस लेना चाहिए जो वचन ने कहा था कि उन्हें मंदिर की तरफ जुकना चाहिए जैसे सुलमान ने प्रात्ना की और वो उन्हें सारी बातों से छुड़ाएगा परमेशर सर्क से सुनेगा यदि वे जुके तो मंदिर की ओर देखकर और प्रात्ना करें और कहा यदि कोई व्यक्ती इन दिनों के भीतर प्रात्ना करता है और हम मंदि फारिसिया हैं जो हमारे नियमों को अदल बदल नहीं सकते हैं उस मनशे को शेर के गुफा में फेक जिया जाएगा उन्होंने उसके लिए एक जाल को बिछाया मैं विश्वास करता हूँ कि भविश्वक्ता को ये पता चल गया था लेकिन उन्होंने उसके लिए एक जाल तियार किया वह नम्रता से चला था जब उसके प्रात्ना करने का समय आता है जब वो जानता था जो उसका घर का इस्तान है येरुशिलम में वावेदी पर जलता हुआ बलिदान था दानियल उन भेजियों से नहीं डरता था परदों को उपर उठाया और किवाड को पीछे फिक दिया और नीचे गुट्णों को टेक कर परमेशर की ओर हातों को उठाया और प्रात्ना की क्यों जीना या मरना उसके पास जीत थी और सो इतनी ज्यादा विजय इतना तक की शेर भी उसे नहीं खा सके उसने जै पाई वो शर्दक मेशक अबिजनगो के पास इतनी बड़ी जीत थी शेर तक इतना तक आग भी उन्हें जला नहीं सकी आप जानते हैं जीत एक मुश्किल बात है जल जाने के लिए या खा जाना या जो कुछ भी है देखा तो उनके उनके पास जै थी मैं एक और चरितर का उलेक कर सकता हूँ लूट के दिनों में ईशु ने इसका उलेक किया वहां केवल तीन ही थे जिनों ने जै पाई लूट और उसकी दो पुत्रियां उसकी पत्री भी नहीं उसने जै नहीं पाई उसने आरम किया था वो एक नमूना है काश हमारे पास समय होता था ठीक अभी मैंने तीस मिनट पूरे कर लिये हैं देखा देखा उसने उसने सब ठीक किया वो निकल गई अब मुझे ये आपको बताना है एक शन रुकना आप में से बहुत उने भी छोड़ दिया है अप में से बहुतों ने इन चीजों को छोड़ दिया अपने इस्तान को लेने के लिए वचन के जरिये से इसे जाचने के बाद और देखा ये सही है आपने सर्शक्तिमान परमेशर के प्रमानित होने को देखा ना किसी के द्वारा या जो किसी ने बताया कि एक प्रमानित था बैबल जो कहती वो होगा और यहां ये से कर रहा है आपने से देखा ये सस्ता तो आप बाहर निकल आए हैं सदम को छोड़ने के लिए संपरदाय को छोड़ने के लिए उन चीजों को छोड़ने के लिए जो आपको एक सिद्धान से बानते हैं और मसी के पीछे चलना पवित्रा आत्मा के द्वारा खोड़को परमिशर के लिखित वचन से प्रमानित करते हुए दूसरे शब्दों में आपने सिद्धान के बजाए बाइबल को लिया है आप बाहर निकले ताकि इसका अनुकरन करें सो लूत की पत्णी ने उसी काम को किया आप जानते हैं वो लूत के साथ जाने के लिए बाहर निकली अपने पती के साथ उसके बच्चों उसके प्रिये जनों की पीछे चलने लगी लेकिन ये उसके हिर्दय में नहीं था वो अभी भी संसार से प्रेम करती थी इसलिए ये संभव है कि आप एक आरम कर सकते हैं और फिर भी आप में संसार हो सकता है देखा उसने कभी भी जय नहीं पाई थी और यहां तक वो मार्क पर भले ही अच्छी तरह से थी इसने अटह उसे पराजवित कर दिया उसे उस एक बड़े लंबे समय तक आकरी निगाह को डालना था यही है जहां पर वो रुख गई यहां तक पीछे भी मत देखो कोई इच्छा न रखें आगे चलते रहें कलवरी पर अपने ध्यान रखें और मसी की और बढ़ते रहें समझे उसने एक जै पाने वाले के रूप में आरम किया लेकिन उसने कभी भी जै नहीं पाई और उसने संप्रदाय को छोड़ दिया उसने छोड़ा वो लूट के साथ सदम से बाहर निकल कर आई लेकिन वो वापस जाकर अपने बाल को कटवाना चाहती थी आप जानते हैं कि मेरा क्या मतलब है समझे उसे वापस जाना पड़ा वो परिशा में इस तिर नहीं खड़ी हो सकी उसे मुड़ कर फिर से देखना था या देखने के लिए कि उन में से बाकी लोग क्या कर रहे थे ओ आप जानते हैं आखिरकार मेरे यहां कुछ अच्छे मित रहें और आखिरकार यह कुछ ही कदम जल सकते हैं मैं नहीं जानता कि यह सही हो सकता है या नहीं मुझे इसके लिए मेरे पास के वाल इस मनशक शब्द है हाला कि वो मेरे पती है लेकिन फिर भी आपका पास्टर आपका पती है आत्मी ग्रूप से बोल रहा हूं आप देखें अब चाहे यह सही हो सकता है या नहीं मैं नहीं जानती हो सकता है वो उसका प्रकाशन सही नहीं था फिर यदि्व पूरी तरह से संतुष नहीं है तो आप पूरी तरह से नहीं जानते हैं कि यह परमिशर का बचन है तब आप नहीं जा सकते हैं देखा आपको वास्तों में सब कुछ दे देना चाहिए आपको जानना चाहिए के विल इतना ही मत कहें तो मैं दूसरों को इसे करते हुए देखता हूँ मैं एक चिन्न देखता हूँ आप जानते हैं इसराइल बाहर निकला मैं उसी बात को कह सकता हूँ और इसे यहां ला सकता हूँ वे बाहर निकले 20 लाक मजबूत और दो पुरुशों के साथ समाथ हुआ सही है उन्होंने परमेशर के काम को देखा उन्होंने आत्मा का प्रकटिकरन देखा उन्होंने मिस्त्र में महान और शक्तिशाली अद्बूत कारेओं को होते वे वहाँ पर देखा और सब कुछ और बाहर निकले लेकिन ये उनके हिर्दय में नहीं था उन्होंने जै को नहीं पाया वे बाहर निकले और इश्व ने कहा वे जंगल में नाश हो गए और अनंतता के लिए मर गए उन में से हर एक जन मरा हुआ है इसका अर्थ है अनंत काल का अलगाव उन में से हर एक जन जंगल में सड़ गया लेकिन वहां दो पूरुष थे योशू और कालिप और जब ये बल परिशा की बात आई वे बांधाय इतनी बड़ी थी इतना तक की वे उनके सामने टिटी की तरह लग रहे थे ये उशू कालिप के साथ चिल्ला उठा और कहा हम इसे करने में शक्षम हैं क्यों परमिशर ने ऐसा कहा है और वे जै पाने वाले थे उन्होंने जै पाई वही वो एक थे जिने सवभागे मिला था लोगों के उस बहुत बड़े संगटन से बार निकलने का ताकि वास्तविक चुनी हुई दुलन को प्रतिग्या कियोई देश में ले कर जाएं यौशु और कालिप वहां दो जनरलों के रूप में आगे की कतार में थे उन्हें वहां सीधा नदी की ओर ले कर गए और नदी को पार किया वहां प्रतिग्या देश के अंदर क्यों उन्होंने वचन पर विश्वास किया कोई फरक नी पड़ता जो भी हो तब दातान उठा मेरा मतलब दातान खड़ा हो गया और कोरह वो भी खड़ा हो गया और उन्होंने यह कहने की कोशिश की यह मनश्य हम बाकी सबी लोगों के उपर अपने आपको उपर लाने की कोशिश कर रहा है कि वो उन सबी लोगों के मुकाबले ज़्यादा पवित्र है ऐसा परमेशर के द्वारा उस मनश्य को पूरी तरह से प्रमानित करने के बाद था उन्होंने कहा हम बस एक लोगों का जुंड आरम करेंगे और हम ये बनाएंगे वो या कुछ और बनाएंगे और हम अपने संगटन बनाएंगे हम करेंगे और वे मर गए और नाश होगे लेकिन उन पुरुषों के पास परमेशर का वचन था और वे इसके साथ बने रहे और वे वहाँ चले गए ना ही वो जो आरम करता है वो जो समाप्ट करता है बहुत से लोग दोड़ को आरम करते हैं लेकिन एक इसे समाप्ट कर रहा होता है वहाँ बहुत सी कलेशियाएं आरम होंगी बहुत से लोगों के जुंड एक जुंड समाप्ट करेगा यही जै पाने वाले हैं लोग के जिन जी हाँ उसे पीछे मुड़कर बहुत दूर तक देखना था बहुत समय तक देखती रही ओह मैं वहाँ फलाना फलाना को पीछे छोट रही हूं हमारे पास अच्छा समय हुआ करता था मैं इसे कभी नहीं भूलूंगी और वो वही रुक गई बाहर अटक गई जैसे नो के दिनों में था वो बाहर ही अटक गई बिना दया के और वो नाश हो गई और वो धेर आज भी वहाँ खड़ा है वे दावा करते हैं मैं नहीं जानता आप उसका एक टुकड़ा तोड़ सकते हैं और यह वापस बढ़ जाएगा जो एक नमक का खंबा है आपने कभी सदव और गमोरा की तस्वीर देखी है आप वहाँ पर खड़े मूल नमक के खंबे को देखेंगे अब वहाँ नमक के खंबे और आख के खंबे के बीच एक अंतर है देखा आपको एक ही रास्ते की तरह मुड़ना होगा जी हाँ यून्ना के समय में उनके पास छे थे जो यूसफ और मरियम जकरिया और अलिशिभा शिमोन और हन्ना थे एक पुरुष और एक इस्तरी, देखें, मसी और कलिसिया का नमूना, मसी कलिसिया, मसी कलिसिया, मसी कलिसिया, देखा, समझे? ध्यान दे, यह सभाईक बनुष्य से आरम होता है, नहीं, यूसुप, सभाईक बनुष्य, यूसुप, वह क्या था, एक बड़ेई, तब वह याजक, वह क्या था, समझे? प्रभु के भवन में एक सेवक, जकरिया, और वहाँ पर वो शिमोन के लिए एक भविश्वक्ता, और एक भविश्वक्तनी, देखा, धर्मी करण, पवित्री करण, पवित्रा आत्मा का बप्तिस्मा, आमीन, क्या आप इसे नहीं देखते हैं? पूरी तरह से, छे जै पाने वाले, वे बाके के सारे, उन्होंने अपने बलिजान को चड़ाया और इत्यादी, लेकिन इन्हें चुना गया था, उन्होंने जै पाई। हर कलिशिया युग पर ध्यान दे, वही जैवन्त लोग, जब वे हर युग, हर एक युग में उस युग के परिशाओं से जैवन्त हुए। मेरे पास यहां बचन है, मैं नहीं समझता हूँ कि हमारे पास इसे करने का वास्तों में समय है, लेकिन हम कलिशिया काल में से हर एक को जानते हैं। वैसे ही अब है, यह बस ऐसा है, जैसा कोई तो, देखो, जैसा कि मैंने आरम में कहा था, आप हारे हुए जन में हैं। और वो जनम आपको कभी भी जीवन में नहीं ला सकता है, क्योंकि आप हारे हुए जन में हैं। हारे हुए संस्थाों के बीच, हारे हुए संप्रदाएं, आपको किसी तरह से जीत के लिए आना होगा। यह एक कमल की तरह है कहा है मैं सोचता हूँ कि एक कमल वहां सबसे सुन्दर फूलों में से एक होता है मैं उन बहुत बड़िया कालला कमल और चलाब के कमल का बहुत ही चहेता हूँ मैं सोचता हूँ कि शायद ही कोई इतना सुन्दर है जित्ता कि ये एक बहुत बड़े तलाब का कमल होता है इसे जल कमल कहते हैं क्या ही ये तेजस्वी होता है अब ये कहां से आता है ये एक छोटा सा बीज है जो एक गंदे कीचड के तलाब के तल में होता है और उस वक्त उस छोटे से बीज में उस समय वो तेज होता है जब वो उस कीचड में होता है जो कभी चमकेगा लेकिन इसे रोजाना प्रयास करना है ये जानते हुए कि कुछ तो है जो काला है जो गंदा है ये कीचड से भरा है ये चिकनी मिट्टी है उस चिकनी मिट्टी में ये रहता है फिर भी ये उस कीचड में से गंदगी में से और पानी मेले गंदे इस्तानों में से होकर मार को बनाते हुए आगे निकलता है ज़तकी ये उस प्रकाश में अपने सिर को उपर नीलाता है और उस चीज को व्यक्त करता है जो इसमें हर समय से छिपा हुआ था मैं सोचता हूँ कि यही एक जैपाने वाला होता है जो एक बार पाप में था एक बार उन चीजों को किया जो गलत थी अब इसके बारे में चिंता न करें एक बार उन चीजों को किया जो गलत थी तो अब उस तलाप में फिर से क्यों देखें देखा देखो आपके पास परमिशर उसके पहले से ठहराई जाने के द्वारा देखो इस बीच को जीवन में लाया है और ये अपने आप से आगे बढ़ रहा है देखो उस प्रकाश में आ रहा है और अब उन सभी के उपर इसने जै को पाया है देखा ये खुद को वा नीचे व्यक्त नहीं करता है ये खुद को व्यक्त करने के लिए उपर आ रहा है ना तो आपने व्यक्त किया आपके पाप में और वैविचार और जो कुछ भी जिसमें आप जीए थे आपने कुछ भी व्यक्त नहीं किया लेकिन वहाँ पर एक बीज था और इसे प्रकाश में खुद को उपर लाने का मौका मिला और अब आप एशु मसी की उपस्तिती में हैं पुत्र के प्रकाश के साथ इसने उसे बाहर लाया वास्तों में जो आप अरम में थे आप समझे मेरा क्या मतलब है आपने प्रकाश को देखा आप खिल उठे आपने अपना हिर्दय खुला रखा और अब आप एक कमल हो आपको कमल पर मेरा अपदेश याद है आदरनी कमल वो कैसे कटिन परिश्रम करता है और फिर भी वो जुकाव नहीं लाता है और फिर भी सुलिमान उसकी सारी मेमा में इस में से किसी एक की तरह नहीं था वो वो उसकी और देखो वो तयार है वो खुद से कुछ भी नहीं लेता है वो कमल खुद के बारे में कुछ भी परवा नहीं है वो क्या करता है वो अपनी सुन्दर्ता को बाहर लाता है उसका जीवन जिससे दूसरे देख सकते हैं उसका जीवन व्यक्त होता है जिससे के दूसरे महिमा को देख सकें जो उसमें उस कीजड में था अब वो सबसे उपर है यही वो जैपाने वाला है उसने कीचड पर जैपाई उसने संसार की चीज़ों पर जैपाई और अब वो स्वतंत्र रूप से खुद को बाहर लाता है हर कोई उसे देख सकता है उसका जीवन आप उस पर उंगली नहीं उठा सकते हैं देखा वो एक सच्चा जैपाने वाला है अब आप उसके बारे में कुछ भी नहीं कह सकते हैं कहा वो कीचड से बाहर आया है लेकिन वो अब कीचड में नहीं है वो इसके उपर है आमीन अब आप उसकी और उंगली नहीं उठा सकते हैं, जो वो था, वो अब क्या है, वो उपर है, तब वो मदुमकी आती है, और केटी है, यह अदबुत खुजबू है, मैं सोचती हूँ कि मैं जाकर और अपने हिस्से को प्राप्त करूंगी, वो बस अपने हिर्दे को खोलता है, अब आगे बड़ो, ठीक है, सब कुछ उसमें से बाहर आता है, देखा, वह, वो एक सचा पास्टर है, वो परमिश्र की मैंवा को व्यक्त करता है, और देखो, वो कहां से आया है, उसे यह करने के लिए जैपाना था, एक समय वो पुरुष या विस्तरी युवा थे, और सुंदर और रुपवान थे, उनके पास उन में से होकर जाने के लिए बहुत सारी परिशाएं थी, लेकिन उन्होंने उस पर जैपाई थी, देखा, उन्होंने जैपाई, अब वे अपने जीवन में मसी की सक्ची सुंदर्ता को व्यक्त कर रहे हैं, ध्यान दे, कीचड में से होते हुए, व्यक्त करना, एशु ने हमें उधारन दिया, इसे कैसे करना है, अब हम जानना चाते हैं की कैसे जैपाना है, एशु ने में बताया की इसे कैसे करें, देखा, नमरता से खुद को एक तोलिया बांकर और चेलो के पैरो को धोकर और उन्हें पोचा, उसी सर के परमिशन ने खुद को नमर किया, यह यह इस कारण है, इस्त्रिय की तरह कपड़े पहनना नहीं चाहिए, जैसे उन्हें कपड़े पहनना चाहिए, नहीं पुरुष नहीं चाहते हैं, देखो, यह वही बात है, वे नहीं करते, वे उन्हें नमर होना है, लेकिन एशू हमेशा ही देखो वो कौन था, महान था, मैं कुछ कहने जा रहा हूँ, नम्रता अपने आप में सबसे महान होती है, महान खुद को नम्र करता है, महान था, मुझे कुछ बड़े पुरुशों से मिलने का सबाग मिला था, और ये वे लोग थे, जिनके पास बदले हुए कपड़े होते हैं, और उनके जेब में पचास सेंट होते हैं, और बकवात करने के लिए, यही वो व्यक्ति है, जो सोचता है, कि वो कुछ तो है, जबकि वो कुछ भी नहीं है, लेकिन मैं उस बड़े व्यक्ति के पास खड़ा था, मेरा मतलब है वो बड़ा व्यक्ति, उस फटी हुई आस्तिन, और आस्तिन की कलाई फटी हुई, उस मान पुरुश के साथ, वे आपको सोचने को लगाएंगे, कि आप मान व्यक्ति हैं, देखा, मानता ही नम्रता है, कलिसिया, यह मत भूलना, मानता नम्रता में व्यक्त हुई है, ना ही आप कितने अच्छे हो सकते हैं, अब मेरा मतलब गंदा नहीं है, मेरा मतलब आत्मा में नम्रता है, देखा, मेरा मतलब यह नहीं है, कि बाहर जाकर ना कभी धोएं और साब करें, यह आपको इसे करना चाहिए, आप यह जानते हैं, देखा, लेकिन मैं नम्रता, वास्तविक नम्रता के बारे में बात कर रहा हूँ, ना ही दिखावा, कुछ तो ऐसा, जो सक्ची नम्रता है, इशु ने में बताया, कि यह कैसे करें, उसने जैप आई, मतलब, जैप आने का मतलब, परिशा के लिए खड़ा हुना, यह सही है, जैसा कि सारे पुराने संतों ने किया था, जैसे इशु ने किया, उसके शारे शत्रों के बीच, वा परिशा में खड़ा था, हर एक चीज जो उसके विरोध में परिशा आई, वा खड़ा हुआ था, उसी बीवारी के सामने, और वह मसीह होने के कारण, उसने उने चंगा किया, मिर्थियों के सामने उसने इसे वापस जीवन में लाया, कलवरी के सामने उसकी अपनी मिर्थियों को, उसने स्वेम को समर्पन करने के द्वारा इसे हरा दिया, क्यूं बचन के द्वारा कहा तुम इस मंदर को गिरा दो और मैं इसे तीन दिनों में खड़ा करूँगा बचन ऐसा कहता है देखा और मिर्तियू का सामना करने में उसने इसे हरा दिया उसने मिर्तियू पर जै पाई अदो लोग का सामना करने में उसने अदो लोग को हरा दिया और अदो लोग पर जै पाई कबर का सामना करने में उसने कबर पर जै पाई क्यूं सब कुछ बचन और नमरता के द्वारा ओ प्रभू, वहां वो सच्चा मनश्य है, वहां वो एक मनश्य जो आपके लिए उधरन बनता है, देखा, उसने हर एक चीज को हरा दिया, इस पर जै पाई देखो परिशा हैं उसके लिए थी, क्या आप यह जानते हैं, बाईबन ने कहा, उसकी हमारे जैसे हर एक इस तरसे परिशा हुई थी, फिर भी बिना पाप के था उसकी शराब के द्वारा परिशा हुई उसकी इस्तिरियों के द्वारा परिशा हुई थी जिसके द्वारा परिशा हो सकती है उसकी हर एक चीज के द्वारा परिशा हुई जो हमारी होती है वो एक मनश्य था और फिर भी आप उस पर दाग नहीं लगा सकते जी हाँ शरीमान जै पाने का मतलब है शेतान को उसकी हर एक चान में पैचान लेना बहुत से लोग कहते हैं कोई शेतान नहीं होता है यह तो के वालिक विचार है आप उस पर विश्वास मत करना एक वास्तविक शेतान है वो उतना ही वास्तविक है जितना आप है या कोई भी एक वास्तविक शेतान और आपको उस वास्तविक को पैचानना चाहिए आपको जानना चाहिए कि वो एक शेतान है तब उसी समय जब आप उसे पैचानते हैं और जानते हैं कि वो एक शैतान है और वो आपके खिलाफ है तब जय पाने के लिए आपको पैचानना चाहिए कि आप में जो परमिश्र है उस शैतान से बढ़कर है और वो सबसे बड़ा और सामर्थी है वही वो एक है जो आप में पहले से ही उस पर जय पा चुका है और उसके अनुगरे के द्वारा आप उसकी तुलना में कुछ अधिक मिल खाते हैं आमीन जब आप पैचान जाते हैं तो वास्तविक जैपाना होता है आप पीशे देखते हैं कहते हैं मैं यह कर रहा हूं मैं ऐसा कर रहा हूं तब नहीं आप आप हार गए हैं लेकिन जो मसी एशु में है उन पर कोई दंड की आगया नहीं है जो शरी के नुसार नहीं लेकिन आत्मा के नुसार चलते हैं तब आप जान जाते हैं कि आपने जै को पाया है और आप जानते हैं कि वो एक शेटान है आप नहीं कह सकते मुझे एक बिमारी है और मैं विश्वास नहीं करता कि ये एक बिमारी है ओ हां ये एक बिमारी है आपको कैंसर है आप विश्वास नहीं करते कि ये एक कैंसर है ये एक कैंसर है ये एक कैंसर है लेकिन याद रखें वो बढ़कर है जो तुम में है उससे जो इस संसार में है आपको यह जानना होगा कि पवित्रा आत्मा जो आप में है उसने पहले से ही इस चीज पर जैपा चुका है और वो तुम में है और आप उसके द्वारा जैपा सकते हैं बिल्कुल यही समझदारी है यह बिल्कुल इसी तरह से बचन में लिखा गया है जैपाना मुझे जल्दी करना होगा मैंने अब 45 मिनट ले लिये हैं मैं अब वास्तों में समय से ज़्यादा ले रहा हूं ज्यान दें जैपाना वो परमिशर जो आप में है वो उस एक से बढ़कर है जो उसमें है संसार का परमिशर स्वर्क के परमिशर जित्ता बढ़ा नहीं है जो तुम में है कोई भी और अंदकार उज्याले की उपस्तिती में और खड़ा नहीं हो सकता है अब अंदकार उज्याले की उपस्तिती में खड़ा नहीं हो सकता है मैं परवानी करता ये कितना अंधिरा है प्रकाश इसे बाहर कर देगा ये खड़ा नहीं हो सकता है लेकिन आप जितना अंदकार लेना चाहते हैं ले ले और एक बार उज्याले के विरोत में खड़े होने की कोशिश करें देखें कि क्या होता है यही वो एक है जो आप में है वो उज्याला है और वो जो संसार में है वो अंदकार है तो उज्याला अंदकार पर जैप आने पर साबित हुआ है और वो व्यक्ति जो मसी में है और जानता है कि उसने संसार के चीजों पर जैप आया है आमीन इसका आप के साथ कोई और संबंध है ही नहीं आप आजाद है उज्याले में चलो जैसे वो उज्याले में है और इश्यमसी का लहू हमें सारे पापों से शुद्द करता है और हम एक दूसरे के साथ मिलकर संगती करते हैं आप वहीं पर है वो जो तुम में है बढ़कर है उससे जो संसार में है अब यदि आप पीशे देखते हैं और अपने आपको दोशी ठहराते हैं तो तुम अब भी संसार में हो लेकिन यदि तुम उससे उपर रह रहे हो तब वो जो आप में है आपको अंधेरे से उपर लेकर आया है कमल की तरह वो कीचड के अंधकार से उपर है वो अंधकार के कीचड के पानी से उपर है वो उज्याले में है जो उस कीचड को छोड़ने से पहले उस सुन्दरता को दर्शाता है जो उसमें डाली गई थी आमीन अब मैं एक छिलाते हुए मसी के जैसा अनुभो कर रहा हूँ आरम में जो भी वहाँ था वो परमेशर के द्वारा था इसने आगे बढ़कर इसमें से होते हुए अपने लिए मार को बनाया जै को पाया इसने छिलके पर जै पाई इसने कीचर पर जै पाई इसने पानी पर जै पाई इसने हर एक चीच पर जै पाई और एक जै पाने वाला था और परमेशर की सुन्दर था और मैमा को प्रतिभिंब किया, इसी तरह से एक विश्वासी करता है इसी तरह से नोह ने ऐसा किया, इसी तरह से लूत ने किया, ये इसी तरह से है, देखो कि वह क्या ही गर्वण में था इसी तरह से मुसा ने किया, इसी तरह से यहुचु ने किया, इसी तरह से दानियल ने किया उसी तरह से सर्दक मेशक ने किया था, इसी तरह से योना बब्तिस्मा देने वाले ने किया था, जकरिया, इलिशिवा इसी तरह से शिमोन ने किया, इसी तरह से हन्ना उसमें के हर एक ने किया था, उन्होंने कीचर पर जैप आई, जो कि उनके चार ओर थी, और वे उसमें से उपर आ गए अपने सिर को उस चीज से उपर निकाला और परमिश्र की महिमा को चमकाया, यही है जो एक सच्चा मसी करता है याद रखिये, इशु ने उसे दिखाया, यह कैसे हुआ, चालिस दिन की परिशा, उसकी परिशा किसी भी व्यक्ति से जादा हुई थी, जो कभी हो सकती है, इशु मसी की परिशा में, जिसे कभी परिशा में लाए जा सकता था ध्यान दे, उसने हमें दिखाया, कि इसे कैसे किया जाता है, अब मैं कुछ ही मिंटों में बंद करूँगा, देखो, उसने हमें दिखाया, कि इसे कैसे किया जाता है उसने इसे कैसे किया, वचन के द्वारा, इसी तरह से उसने इसे किया, क्योंकि वो वचन था और इश्यू ने कहा यजि तुम मुझ में बने रहो और मेरा वचन तुम में बना रहे आप फिर से वचन के लिए जाते हैं प्रतिग्या का वचन हर एक मसीह के लिए प्रतिग्या का वचन क्या है वो जो तुम में है बढ़कर है उससे जो संसार में है तो मैं कैसे जै को पाऊं मैं नहीं लेकिन वो वचन जो मुझ में है वचन परमिशर है तब मैं संसार की चीजों पर जै को पाता हूँ क्योंकि ये वचन मेरे अंदर है यजि तुम मुझ में बने रहो मेरा वचन तुम में तो केवल आप जो चाहो मांग लो केवल आगे बढ़ते रहो आप निश्चित रूप से किसी भी चीज से उपरी सता पर आ रहे हो देखा आपको सबसे उपरी सता पर आना होगा जो कि यूर काम उसकी चालिश दिन की परिक्षा परमेशर के वचन के द्वारा उसने जै को पाया मैं कुछी मिंटों के लिए कुछ दो व्यक्त करना चाहता हूं शैतान ने उस परिक्षा में उसके उपर तीन सबसे बड़े आकरमर किये ध्यान देना ये हमेशा ही उसमें तीन है इसे मत बूलना समझे उसने तीन सबसे बड़े आकरमर किये सबसे उचे से लेकर निचले तक उसने उसे जीतने की अपनी पूरी कोशिच की लेकिन वो वचन था आमेन उसने किसका उपयोग किया खुद वो वचन शेतन के तीन सबसे बड़े हमले या उसके उपर आकरमर लेकिन उसने वचन के साथ इसे मुलाकात की हर एक हमले का वो इसका वचन के साथ सामना कर सका अब इसे देखें सबसे उचे से लेकर निचले तक सबसे पहले उसने अपनी बड़ी शक्ती का प्रयोग करके अपना हमला किया जो कि वो जानता था कि वो वचन था वो उसके स्तान को जानता था क्या विश्वास करते हैं कि उसने जान लिया मैं मनशे का पुत्र हूँ वो अपने इस्तान को जानता था और शेतान आया और वो चाता था कि वो खुद पर अपनी शक्ती का उप्योग करे भोजन के लिए वो चाता था खुद से ही भोजन करे वो भूखा था एक मनशे को बूख लगती है वो अगब कुछ भी कर सकता है वो चोरी करेगा लूट पाट करेगा बीक मांगेगा उधार लेगा कुछ भी करेगा समझे उसे बूख लगी थी और शेतान ने उसके उपर उसका पहला सबसे बड़ा प्रहार का उप्योग किया ताकि उसकी शक्ती को ले कि जो उसे जैप आने के लिए दी गई थी और स्वेम पर इसका उप्योग करे उसने खुद पर इसका उप्योग नहीं किया नहीं उसने इसका दूसरों पर उप्योग किया यह सई है उसने दूसरों पर इसका उप्योग किया नहीं खुद के लिए यह उसके लिए नहीं था हाला कि वो इसे कर सकता था वो निच्छी दूरूप से इसे कर सकता था लेकिन देखा शेतान किस तरह से आता है शेतान चाहता है कि आप उस पर ध्यान दे उसने केवल वही ध्यान दिया जो पिता ने करने के लिए कहा था यह सही है उसने कहा क्यों शेतान ने कहा ऐसा लिखा है वो दूतों को आगया देगा उसने कहा हाँ लेकिन ऐसा भी लिखा है देखा आप वहाँ पर हो समझे वो जानता था कि वो कौन था शेतान ने जो लिखा है विचार उससे ज़्यादा गहरा जाते हैं देखा, ये प्रिणना है, दाना इसके अंदर होता है, आप देखो, ये वास्ताव में क्या है? हाला कि वो ऐसा कर सकता था, उसने ऐसा नहीं किया, लेकिन उसने कभी भी शेतान के प्रस्ताव पर ध्यान नहीं दिया. अब यहां एक अच्छी बात है, देखा, कभी-कभी शेतान आपको ले सकता है, और जब आप सोचने लगते हैं कि आप प्रमिशर की इच्छा को कर रहे हैं, और आपको एक प्रस्ताव को दे सकता है, तो आप इसके लिए फस जाएंगे, जिहां श्रीमान वो निच्चे ही कर स सकता है, अब आए उधारन के लिए लेंगे, जैसे हमारी बहने बेसंदर हैं, और वह आपको ऐसे इस्तान पर ले जा सकता है, कि आप अपने बालों को बढ़ने देती हैं, आपको समझ रही हैं आता, ये आप पर बहुत अच्छा लगता है, और पहली चीज, जो आप जानते हैं, आपको एक प्रकास से थोड़ा घमड और किसी से थोड़ा उपर मैसुस होने को लगाता है, आप में से कुछ पुरुष, आप जानते हैं कि मेरा क्या मतलब है, देखा, और वो उसी चीज को ले सकता है, और इसे आपके साथ प्रस्ताओं को रख सकता है, ये सही है, देखो, आपको उस पर जै पाना होगा, बस याद रखें, आप परमिश्र के लिए जी रहे हैं, आपके पास एक कुछ देश है, और वो एशु मसी है, इसके बार और कुछ भी माइने ने रखता है, ये वो ही है, उसके बाद अगला आपके परिवार के लिए, उसके बाद तीसरा अपने लिए, लेकिन सबसे पहले परमिश्र के लिए, दूसरा आपके परिवार के लिए, और अगला आपके लिए, आप नमबर तीन पर हैं यही मार्क का अंथ है अपने आपको अंथ में रखें उसने किया देखो वो क्या कर सकता था कहा मैं अपने पिता को बुला कर उससे बात कर सकता हूँ वो सीधे मेरे लिए बारह दूतों के दल को भेज़ देगा जबकि उसमें से एक संसार को नश्ट कर सकता था कहा यदि मेरा राज इस संसार का होता था तो मेरे लोग मेरे लिए लड़ते लेकिन मेरा राज इस उपर का है आप वहां हो देखा बले ही वो इसे कर सकता था लेकिन उसने नहीं किया देखा हाला कि वो यह कर सकता था उसने कभी भी शैतान के प्रस्ताव की बात नहीं सुनी अब क्या आपने लोगों को यह कहते हैं सुना है यदि आप विश्वास करते हैं एक दैविक चंगाई देने वाला है यदि आप एक दैविक चंगाई करता हैं जाकर अपने दैविक चंगाई देने वाले को लेकर आओ मेरे साथ यहां एक बिमार विक्ती है मैं उसे बिमार को चंगाई करते देखना चाहता हूँ उसी शेतान को देखा वो आपके सामने प्रस्ताव रखने की कोशिश कर रहा है वो आपको परमिशर की बजाए उसे सुनने को लगाने की कोशिश कर रहा है लेकिन परमिशर का असली सच्चा सेवक वो पहले सुनेगा और देखेगा कि पिता क्या कहता है समझे छोटे स्टेट सिलेव बालक के जैसे जब उन्होंने उसे यहाँ पर भेजा और श्रीमती स्टेट सिलेव ने कहा भाई ब्रेणम मैंने जर्मनी से फोन किया है एक अमेरीकी की सेना के जेट विमारों में से एक विमान बाहर मैदान में उतरा हुआ था मुझे एक दिन में विमान से जर्मनी में ले जाकर और वापस लाने के लिए वो एक पाधरी था और बालक मिर्त पड़ा हुआ था और वो छोटी मा चिलाती हुई उसने का सुनिये कहा मैं जानती हूँ मैं वहां खड़ी थी और देखा कि उस मेला ने उस मिर्त बालक को अपनी हाथों में पकड़ा था जो उस सुबह मर गया था मैंने देखा कि भाई ब्रेणम ठीक वहां चल कर आते हैं उस मिर्त बालक पर हाथ रखते हैं और उसमें जीवन आ जाता है कहा यह मेरा बालक है भाई ब्रेणम ऐसे उनके परिवार में कभी मिर्ती नहीं हुई देखा और इस छोटे से बालक की एक सुबह तबेत खराब हो गई और उसी दुपर को मिर्ती हो गई यहां वे सबी लोग चारों और खड़े थे और भविश्वाणिया और इत्यादी कर रहे थे बालक जीवित होने जा रहा है और इसी तरह से सब मैंने कहा ठीक है यह बहुत अच्छी बाते बहन इस्टेट से लेओ लेकिन मुझे देखने दो कि पिता क्या कहता है मैं जंगल में चला गया और मैंने प्रात्ना की वापस आया वो दो या तीन बार फोन कर चुकी थी क्योंकि मैं अगली सुबह को वापस आया कुछ भी नहीं हुआ डॉक्टर ने कहा ठीक है कहा यदी ऐसा है यदी आपके पास उस तरह का विश्वास है तो महिला हम बच्चे को अस्पताल से नहीं छोड़ेंगे इसे यहीं पर रहने थे आप इसके साथ यहीं पर रुके रहें यह ठीक बात है बाई स्टेड सिलेव ने जाकर और सेना प्रमुक से मुलाकात की उसने कहा जरूर हम उन्हें वहाँ विमान से ले जाकर और उन्हें वापस लेकर आएंगे और वहाँ एक विमान खड़ा हुआ था रुका हुआ था ताकि उस तुबह मुझे वहाँ पर लेकर जाए और उस रात मुझे वापस लेकर आए जर्मनी हैडलबर्ग की और इस बालक के पुरूर्थान के लिए मैंने कहा निश्चे ही परमिश्र इसे कर सकता है लेकिन देखते हैं कि उसकी इच्छा क्या है तब मैंने बाहर जाकर सारी रात प्रातना की कुछ भी नहीं हुआ अगली सुबह को वापस आया कुछ भी नहीं हुआ और मैं कमरे की और जाने लगा तब उसके बाद मैंने वहाँ पर देखा और वहाँ पर प्रकाश दरवाजे पर रुका हुआ मंड़ा रहा था कहा उस पर अपना हाथ मट डालना उसे फटकार मत लगाओ यह परमिश्र का हाथ है मैंने उसे फोन किया मैंने कहा बैन इस्टेट्स लेओ अपने बच्चे को दफना दें इसमें प्रभू का हाथ है यह एक परमिश्र की इच्छा है उस बच्चे की रेखा के साथ कुछ तो हुआ होगा आप ठीक इसे करें जा परमिश्र जानता है यह कहां पर है अब आप इसे इसी तरह से कर सकते है यह जीता है आप नहीं करेंगे आप इसे ठीक उसी तरह छोड़ दे जर्मनी में उस बड़े लूथरन प्रचारक ने एक पत्र लिखा और कहा मैं किस तरह से सराना कर सकता हूँ जो भाई ब्रेनम कुछ भी कहने से पहले परमिश्र के उस इस पष्ट निर्णे की प्रदिश्या कर रहा था ऐसा ही है परमिश्र के निर्णे को पकड़े रहें कोई फरक नहीं पड़ता कि दूसरे लोग क्या कहते हैं या जो भी है शेतान के प्रस्ताओं को ना ले यदि शेतान कहता है अब पानी का बप्तिस्मा पिता पुत्र का नाम यदि ऐसा वो कभी प्रस्ताओं करता भी है आप ऐसा ही छोड़ दें अन्यथ्या जो परमिश्र ने कहा यदि वो कहता है आप एक भले इंसान है आपको ऐसा नहीं होना है आप एक भली महिला है आपको ये करने की आवशक्ता नहीं है आप प्रस्ताओं को नहीं लेना यदि वचन कुछ तो अलग कहता है तो आप बिना इसे ध्यान दिये कि ये क्या है वचन के साथ बने रहें इश्यू ने आपको यही उधारन दिया है और वहां उस बड़े प्रहार देखो जो उस ने उस पर किया तब दूसरा प्रहार मैं जल्दी करूंगा बस ऐसा दिखाई देता है कि समय बहुत जल्दी निकल रहा है अगला जो बड़ा हमला था कि उस ने उस पर किया कि उसे एक प्रदर्शन करना होगा वो किस तरह से यह परमिशर के सेवकों को वार करता है एक दिखावा बनने के लिए कि आप क्या कर सकते हैं परमिशर की महिमा हो हालेलुया मैं छोड़ाने वाला हूँ मैं ऐसा हूँ समझे देखा यहां मंदिर के उपरी भाग में आओ और यहां नीचे बैठ जाओ उसने उसे ऐसा करने का प्रत्न किया अब याद रखे वो उसे करने के लिए पूरी तरह आकरशित हुआ था कहा अब यदि तुम लोगों के सामने कुछ बनना चाहते हो तो यहां इस मंदिर पर खड़े होकर कूदो देखा मैं तुम्हें इसके लिए एक वचन को दूँगा क्योंकि ऐसा लिखा है वो दूतों को तेरे निवित आ गया देगा ऐसा नहों किसी भी समय किसी पत्थर से तेरे पैरों पर ठेस लगे वे तुझे हाथो हाथ उठा लेंगे उसे एक दिखावा करने को लगाने के लिए उसे उसका अधिकार दिखाने के लिए परमिशर का सच्चा सेवक कभी भी ऐसा नहीं करता है आप एक व्यक्ति को दिखावा करते वे देखते हैं उसकी चाती बाहर होती है और इसी तरह से सब बस याद रखें वहां पर कुछ तो गरवड है नहीं परमिशर ऐसा नहीं चाता है इस उने उधारन को रखा वह इसे कर सकता था वह निच्चित रूप से ऐसा कर सकता था लेकिन उसने ऐसा नहीं किया परमिशर का कोई भी सेवक अपना खुद का दिखावा नहीं करता है कि परमिशर की सामर्थ को लेकर और किसी और से खुद को उपर दिखाने की कोशिश करे आपको याद है कि मुसा ने ऐसा किया था क्या ये याद है परमिशर ने जो वो चाता था उसे करने की सामर्थ को दिया था उसे एक भुवशक्ता बनाया वह उस चटान के पास चला गया और उसने दूसरी बार चटान को मारा ये परमिशर की इच्छा के विरुद था परमिशर ने कहा उस चटान से बोलो इसे दुबारा मत मारना तुमने यहां पर इस नमूने से अलगी किया है चटान को केवल एक बार मारा जाना होगा लेकिन जब उसने ऐसा किया वो वचन की निर्बलता को बताता है ये ठीक नहीं था जी हाँ वो वचन था जो आगे जा रहा था वो चटान वचन था देखा उसने पहली बार चटान को मारा और पानी बाहर आया और तब उन्हें फिर से प्यास लगी उसने कहा अब वापस जाओ और चटान से बोलो इसे केवल एक बार मारा गया था देखा वचन की कमी मुसा ने इसे बताया कि वचन सही नहीं था उसे वापस मारा जाना था सो मुसा वहाँ पर गया और इस तरह से चटान को मारा कहा बारा बार नहीं आया इसलिए उसने फिर से मारा और कहा बारा मैं तुम्हें बार आने की आगया देखा हूं और पानी आने लगा परमिशर ने कहा यहां उपर आओ यहां आओ तुमने खुद की महिमा की है तुमने मेरी सामर्थ को लिया मुझे पवित्री करन करने की बजाए तुमने स्वयम को पवित्री करन किया अब तुम उस देख पर नहीं जा रहे हो वहां पर देखो देखो यह कैसा दिखता है लेकिन यहां तुम्हें ठीक यहीं पर छोड़ना है ओ प्रभू मुसा की तरह कभी कोई एक भी नहीं रहा आप जानते हैं नहीं जब वह एशु के साथ उस दिखावा करने में आया तो उसने कहा यहां उपर मंदिल पर चड़ और कुछ जा उसने कहा ऐसा लिखा है आमीन तुम परमेशर अपने प्रभू की परिश्या नहीं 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 मत कर देखा उसने उससे उस पर बचन से सामना किया और हरेक बड़े प्रहार का कोई भी सच्चा सेवक कभी भी परमेशर की सामच के साथ खोद को दिखाने की कोशिश नहीं करता है यदि वो करता है तो तब वो वहीं पर हार जाता है तीसरा बड़ा प्रहार शेतान ने इस राजय के अधिकार को उसे देने का प्रस्ताव किया उसने ऐसा किया शेतान ने कहा संसार के इन राजयों को देखते हो ये मेरे हैं मैं उनके साथ जो कुछ भी करना चाहता हूं उसके साथ करता हूं मैं उनका अधिकार तुमारे लिए दे दूँगा लेकिन याद रखना वो क्रूस के बिना इसका अधिकार उसे देने की कोशिश कर रहा था यदि वो करता तो हम खो जाते वो उस राज्य को ले सकता था लेकिन उसे करना ही उसे वापस आना ही है वो अब ऐसा करने के लिए परखा गया था मौत एक कटिन बात है वो बिना करूस के उसकी सतंतरता को लेने और धरती का राजा होने के लिए आकरशित किया गया था लेकिन यदि वो करता तो उसके लोगों की मिर्थी हो गई होती शेतान ने आनन से उस प्रसाओ को उसके सामरे रखा होगा लेकिन उसने कहा मुझसे दूरहट शेतान उसने ऐसा नहीं किया उसने आकर उस बात को सहा और कठिन उबडखाबड मार को लिया उसने सतावट के मार को लिया उसने मिर्थी के मार को लिया क्या हम आज सुबह ऐसा करने की इच्छा को रखते हैं उसी मार को लेना जो उसने लिया था क्या हम मरने को तयार हैं क्या हम अपने आपको परमिश्यर को देने के लिए तयार हैं सारे संसार और चीजों को छोड़ने के लिए उसके लिए सेवा करने के लिए तयार हैं देखा अब शैतान ऐसा करने में असफल रहा, खुद की इच्छा से उसके अधिकार को छोड़ रहा था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, भले ही एश्यू परिश्या में था, उसने हमारे लिए जै को पाया, उसने मेरे और आप के लिए सारी परिश्या को सहन किया, देखा, वह इसे तबी ले सकता था, लेकिन उसने दूसरे मार्क को किस लिए लिया, ताकि हम आ सकें उसके साथ रहें, और यदि उसने इस तरह की कीमत का भुकतान किया, इसकी तुलना में हम कित्ते छोटे होंगे कि इसे नह ले, जब याद रखें, यहां कुछ भी नहीं है, कुछ भी हो. यदि आप सौ वर्ष जीवित रहते हैं, तो आप किस बात के लिए आते हैं, मनसिकता और आपका दिमाग चला जाता है, सब विकलांग हो जाता है, और बुड़े और कमजोर होने लगते हैं, यही है वो जहां आप जा रहे हैं, और यही इसका अंत है. अब आपको आकर इस बात पर जै पाना है, आप यह कैसे करते हैं, वचन के द्वारा, वचन क्या कहता है, आप इसे करें, नमरता से चलना, इश्यो के समान जीना. उसने आपके और मेरे लिए सबी बातों को सहन किया, वह हमारा उधारन है कि कैसे उस दुष्ट पीड़ी पर जै पाएं, क्योंकि उसने उसकी दुष्ट पीड़ी पर जै पाई थी. याद रखें, जब वो धर्ती पर आया, वहाँ पर बस उतना ही अविश्वास था, या अधिक, किसी भी समय से कहीं ज्यादा था, इससे वो जरा भी परिशान नहीं हुआ था. जब उन्होंने उसे परमिशर कहने के बज़ाए, शेतान कहा, जब उन्होंने उसे वो सब कुछ कहकर बुलाया, जो बुलाये जा सकता है, इससे वो थोड़ा भी परिशान नहीं हुआ था. उसके पास एक उदेश था, पिता की और ध्यान दे, बचन को बनाये रखें, बचन परमिशर है, उसके पास एक मन था. हम कभी-कभी वापस जाने के लिए बहग जाते हैं, आप में से कई लोग संप्रदाय में वापस जाने के लिए बहग जाते हैं, वापस जाकर और अपना लेते हैं, क्योंकि सारा संसार कहता है, आप किस संप्रदाय से संबंधित हैं, आप किस कलिशया के साथ संबंध रखते हैं, हम ऐसा करने के लिए प्रयत्न करते हैं, हम सभी करते हैं. हमारी बेहने वापस जाने के लिए बहग जाती हैं, वापस जाकर और कुछ बाकी के कलिशया के साथ जुड़ जाएं, कुछ संगठन या परमेशर की कलिशया हैं, या उन में से कुछ के साथ फिर भी पेंटिकॉस्टिल बने रहें, अपने बालों को काटें, और बस किसी भी तरह के कपड़े पहने, जैसे आप चाते हैं. देखा, आप ऐसा करने के लिए आकरशित होते हैं, वापस जाकर और इस दुष्ट पीड़े के साथ लोग प्रिय होना, जिसके साथ हम रह रहे हैं, जबकि यह हमारे जिनों का बड़ा पाप है. यह हमारे लोगों के बीच बड़ा पाप है, सांसारिकता है, जैसा कि बाइबल ने लौट किया युग में कहा था, यह सांसारिक है, धनी, किसी भी बात के आवशकता नहीं, नहीं जानते हैं, कि वो नंगी, बेबस, लाचार और अंधी है, यही हमारे दिन का पाप है. जब आप परमिशर के बचन को इसके विरोध में बोलते हुए सुनते हैं, तो आप दूसरे मार्क को ले लेते हैं, आप संसार के साथ अलोग पिरिये हैं, और वापस जाने के लिए आकरशित होते हैं. मैं जानता हूँ, आप मुझसे कहते रहते हैं, मैं जानता हूँ कि आप कहते हैं, हर समय, मैं जानता हूँ कि आप मुझसे इन चीजों पर सुनते सुनते ठक गए हैं, मैं भी आपको इसे करते वे देखकर ठक गया हूँ, यह सही है। यह पाप है जिसके बारे में मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कहते हैं आप इसके लिए क्या बार बार बता रहे हैं तब इसे रोक दूँ मैं वचन के द्वारा आपका जीवन बचाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं भी ठक चुका हूँ, सो बस आप ठीक कर लें, यह एक पाप है, जो नहीं किया जाना चाहिए, जी हाँ शिरीमान, हमने इन चीजों पर जय पाया है, हम उनसे परके जाने की अपिक्षा करते हैं, जो संसार है, इशु ने कहा, आप संसार और संसार की चीजों से प्रेम करते हैं, परमेशर का प्रेम आप में है ही नहीं, अब हम बस बंद कर देंगे, और यह कहकर, जै पाने वालों के लिए एक इनाम है, मैं आपके लिए यहां कुछ पढ़ूंगा, अपने बाइबल को खोलें, आईए वापस प्रकाशित वाक्या के टीसरे और दूसरे अध्याये पर जाएं, अब यहां इन सारी चीजों के विशे पर देखें, जिस पर मैं बोलते आ रहा हूँ, जै पाने पर, अब बस खुद की और देखें, और समझें, अपने आपको आध्यात्मिक दिखने वाले आईने में जाचें, देखें कि यहां क्या आपने जै पाई है, अब पहला संदेश Ephesians के दूद के लिए, मैं चाहता हूँ कि आप सुनें, जो उसने कहा है, और प्रकाशित वाक्या, दूसरा ध्याय, सात्वा पद, वा उस कलिशिया युक के लिए है, जब उसने उस सबी को बताया, जो उन्होंने क्या किया था, उन्होंने पहले प्रेम को छोड़ दिया, सात्वा पद, जिसके कान हो, वा सुन ले, कि आत्मा कलिशियां से क्या कहता है, वो व्यक्ती, ना ही कलिशिया, जो जय पाए, मैं उसे उस जीवन के पेड में से, जो परमिशर के सरक लुक में है, फल खाने को दूँगा, देखा, एफिसियोस में, जो जय पाने वाले हैं, अब अगला इसमुर्णा था, अब उसमें जो जय पाने वाले हैं, हम इसे सुनेंगे, अब ग्यारवा पद, जिसके कान हो वा सुन ले की आत्मा कलिसियाओं से क्या कहता है, जो जय पाए, उसको दूसरे मिर्तियों से हानी न पहुचेगी, देखा, उन्होंने इस पर जय पाया, अब यह पर्गमून को देखें, हम यह देखेंगे, कि इसके लिए जय पानवालों के लिए क्या रखा था, हम पर्गमून कलिसियाओं में सतरवाए पद को पड़ेंगे, जिसके कान हो, यह यह व्यक्तिकत के लिए है, ना ही पुरे जुंड के लिए है, वो व्यक्तिकत जो दुलन बार आ रही है, आप देखें, वो कलिसियाओ, जिसके कान हो, वो सुनले की आत्मा कलिसियाओं से क्या कहता है, जो जय पाए, उसको मैं गुप्त मन्ना में से दूँगा, और उसे एक शुच पत्थर भी दूँगा, और उस पत्थर पर एक नाम लिखा हुआ होगा, जिसे उसके पाने वाले के सिवाए, और कोई न यही उस कलिसियाओं के जय पाने वाले हैं, अब अगला थुआ तीरा है, आए जाने कि उस दिन के जय पाने वालों के पास क्या था, आए छबिसवे पत को ले, जो जय पाए और मेरे कामों के नुसार अंत तक करता रहे, मैं उसे जाती-जाती के लोगों पर अधिकार दूँगा, यह सही है, और वह लोहे का राजदंड लिये हुए उन पर राज़ करेगा, जिस प्रकार कुमार के मिट्टी के बड़तन चकना चूर हो जाते हैं, जैसे कि मैंने ऐसा ही अधिकार अपने पिता से पाया है, देखो उसके साथ उसके सियासन में मसी को राष्टो पर लोहे के राजदंड के साथ राज़ करना है, और यहां वह कलीसिया है, जिसने जैप आई है, लोहे के राज़दंड के साथ राष्टो को तोड़ने के लिए, वहां उसके साथ बैटे हुए है, अब उन्हें सर्दिस कलिसिया से लेंगे अब तीसरे अध्याय का पांचुवा पद जो जय पाए उसे इसी प्रकार श्वेत वस्तर पहनाए जाएगा और मैं उसका नाम जीवन की पुस्तक में से किसी रिती से न काटूंगा पर उसका नाम अपने पिटा और उसके सर्दूतों के सामने मान लूँगा यह सर्दिस में जय पाने वालों के लिए है अब बारवे पद को अब लें अब यह बारवा पद फिलेजिपिया की कलिसिया के लिए है जो जय पाए उसे मैं अपने परमिशर के मंदर में एक खंबा बनाऊंगा और वह फिर कभी बाहर न निकलेगा और मैं अपने परमिशर का नाम और अपने परमिशर के नगर अर्थात नए यरुचिलम का नाम जो मेरे परमिशर के पास से सर्क पर से उतरने वाला है और अपना नया नाम उस पर लिखूंगा देखें कि जय पाने वाले की क्या प्रतिग्या है समझे अब नोट किया अब वो आखरी कलीसिया काल है यहाँ पर कुछ जय पाने वाले होंगे यहाँ ध्यान देना वे याद रखें हर एक कलीसिया काल हर एक जो इससे पहले के लोगों ने इसे विरासत में पाया वो सब उन अन्य लोगों को दिया गया था यहाँ पर देखें अब यहाँ इन सारी सामर्थ को प्राप्त करने के बाद यह नए नाम और जो कुछ लिखा हुआ है जिसकी उसनी प्रतीग्या की और छुपेवे मन्ना को खाया और वो सब वहाँ से लेकर इन आखरी कलीसिया काल को देखें प्रकाशित वाक्या 321 जो जैप आए मैं उसे अपने साथ अपने सियासन में बैठाओंगा आमीन जैसा मैं भी जैप आकर अपने पिचा के साथ उसके सियासन में बैठ गया जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है जैप आने वालों के लिए एक इनाम है आगे बढ़ो कमल के फूल यदि यह आप में है तो कीचड और वो बाकी सब कुछ को एक तरफ करके और उपरी सता की तरफ बढ़े जी हाँ शुरीमान मेरे सियासन पर मेरे साथ बैठेगा आप जानते हैं एक बार याकुप और यूहना की मा हमारे पास इसे पढ़ने का समय नहीं है याकुप और यूहना की माने आकर और इस सतान के लिए मांगा क्या आप यह जानते हैं यह याद है प्रभू मेरा पुत्र एक तरफ बैठे और मेरा दूसरा पुत्र दूसरी और बैठे यह उसके पुत्र के लिए मा की अच्छा है लेकिन ध्यान दें लेकिन वो इस्तान एशु ने कहा पहले से ठहराय गया है वो इस्तान को लेने के लिए उस समय पर कोई अस्तित्व में नहीं था क्यों ध्यान दें यह उन लोगों को दिया जाएगा जिन के लिए यह माइने रखता है क्या वो एक जो दाहिने हाथ पर बैटने वाला है और वो दूसरा जो उसके पास होना है अभी भी उनको जैप आने वाला होना था देखा यह अभी भी होना था उसने कहा मैं इसे प्रदा नहीं करता हूँ मैं इसे प्रदा नहीं कर सकता लेकिन परिश्या आने के बाद इसे दिया जाएगा आमीन देखा मैं इसे नहीं दे सकता लेकिन परिश्या के बाद वे दाएं और वाएं हाथ पर बैठेंगे इसके लिए उस और पहले से ठहरा हुए बीज रुके हुए हैं यह उन लोगों को दिया जाएगा जिन के लिए इसकी प्रतिग्या की गई है इसे वाँ पर दिया जाएगा लेकिन परिश्या अभी तक नहीं आई थी जो उसने अभी तक जै को ने पाया था समझे वह वक्ती जो उसके पास राज्य में एक और इस सिस्थान को लेने वाला था और दूसरा इसे दूसरी और इस सिस्थान को लेने वाला था इसे अभी तक दिया नहीं गया था देखो जै को नहीं पाया गया था परिश्या अभी तक नहीं आई थी यह भविश्य में आईगी यदि हम मसी और उसके वचन के लिए सहन करते हैं तो हम उसके साथ राज्य करेंगे क्योंकि वो वचन है याद रखें यदि हम मसी और उसके वचन के लिए सहन करते हैं तो हम उसके साथ राज्य करेंगे उसके वचन में ध्यान ने वो हमारा उधारन है उसने जैपाई और फिर वो उसके मिर्थिव अदलोग, बिमारी कबर पर जैपाने के बाद उपर उठाया गया हर एक चीट पर उसने जैप राप्त की इसलिए वो कहता है कि वो उचे पर चड़ा और बंदवाई को बान ले गया और मुनशक को दान दिये वो पुराना नियम था पुराने नियम के संतों के साथ जिन्होंने जैप आई थी वे ऐसे व्यक्ति के लिए देख रहे थे और वे मर गए इससे पहले वो वहाँ पहुचें लेकिन जब यह वेक्ति आया इसने उन लोगों को नहीं रोका जो सोय हुए थे आमीन किसी भी तरह से खो नहीं सकता है जी हूँ या मरूँ इससे क्या फ्रक पड़ता है इसे नहीं रोकेगा समझे वे इसके लिए देख रहे थे यहां तक की पहले अयूब भी वो इसके लिए देख रहा था उसने कहा मैं जानता हूँ मेरा छुडाने वाला जीवी थे और अंतिम दिनों में वो धर्ती पर खड़ा होगा वहां एक धर्मी मनुष्य था एक सिद्ध मनुष्य उसने बलिजान को चड़ाया उसने वो सब कुछ किया जो परमिशन ने उसे करने के लिए कहा था उसने इसे सम्मान और आदर के साथ किया वह एक भविश वक्ता था अब गए बेगा था और फिर शेतान उसे परिशा देने के लिए उसके पास आता है बिल्कुल उसी तरह से जैसे वो आपकी परिशा करने के लिए आता है उसने क्या किया वह वहीं खड़ा रहा यहां तक उसकी पत्नी ने भी बाहर आकर कहा क्यों नहीं तुम परमिशर को शाप दे कर और मर जाते तुम वहां इतने देनी दिखाई दे रहे हो उसने कहा तुम मुर्क इस तरी की तरह बात करती हो अब उसने कभी नहीं कहा कि वह मुर्क थी लेकिन उसने एक मुर्क की तरह बात की देखा कहा तुम एक मुर्क इस तरी की तरह बात करती हो कहा प्रबू ने जिया और प्रबू ने ले लिया परमिशर का नाम धन्य हो उसने जैप आई पड़ोसियों का जो कहना था उसने उस पर जै पाई जो सारे कलिसिया के सदस्यों बिल्डड और सभी का जो कहना है उसने उस पर जै पाई उसने बिशप पर जै पाई और जो उसका कहना था उसने कार्डिनल पर जय पाई जो उसका कहना था उसने संप्रदाया पर जय पाई जो उनका कहना था और वो धर्मी करट के वचन के साथ बना रहा आमीन फिर भी उसके पाँ जो था उसकी कीमत चुकानी पड़ी यहां तक उसके बच्चों की भी वो इस पर बैठ कर अपने फोड़े को ठिकड़े के टुकड़े के साथ खदोरने लगा और फिर भी उसने जय पाई और जब वो बड़ी परिशा की घड़ी अतर सफल हुई तो वे ब उसने हर एक विचार पूर करने वाली चीज को देखा उसने कहा पेड में एक आशा है यदि यह मर जाता है तो यह फिर से जीवित होता है और एक बीज जमिन में गिरता है यह सढने लगता है यह फिर से जीवित होता है लेकिन एक मनश नीचे चला जाता है और आत्मा को छो देता है वो नश्ट हो जाता और उसके बच्चे आकर उसके पुत्र उसके आदर के लिए और उसके उपर शोक करते हैं वो इसे नहीं समझ सका वो फिर से नहीं उठता है ओ वो वहीं पर है क्या बात है मैं भी एक भीज हूँ मैं कुस्त हूँ जो एक भीज है और मैं जमीन पर चला जाओंगा मैं फिर से नहीं उठ सकता हूँ मैं वहीं पड़ा रहूंगा ओ मुझे कबर में चुपाए रख मुझे अपने गुपतिस्तान पर रखे रहे तेरे क्रोट के ठंडा होने तक मेरे लिए एक समय को नियुक्त कर और मेरा न्यायकर और पथर जल से घिस जाते हैं और भूमी की धूली उसकी बार से बाही जाती है और वो इन सारी बातों को बोलते ही जा रहा था वो वहाँ सारे उधारन को वहाँ देख सकता था ये क्या था ओ वो बस इसे नहीं देख सका और बेहन रोजर्स याद है जब मैंने बस्टी के अंतिन संसकार में इसका प्रचार किया था देखा कैसे वहाँ पथर जल से गिस जाते हैं किस तरह से बाते होती हैं ओ तु मुझे कबर में छुपा ले और मुझे गुप्दिस्तान में बनाए रख वो आगे बढ़ता ही जा रहा था उसने कहा मेरी इच्छा है कि मैं जान जाता मेरी इच्छा है कि मैं जान जाता हूँ एक व्यक्ति जो मुझ पर हाथ रख सकता है इस पाप से भरे मनुश्य और एक पवित्र परमिश्वर पर और मेरे लिए उससे बाते करें ओ प्रभू वो वाँ पर है मैं जानता हूं कि वो वहाँ पर है वहाँ पर है वहाँ पर कोई तो है जो ऐसा कर सकता है वहाँ पर कोई तो एक, कहीं तो है, आमीन, मैं उस व्यक्ति को कहां ढूण सकता हूँ, मैं कहां ढूण सकता हूँ मैं उसके दर्वाजे को खटखटाऊंगा, और उससे बात करूँगा, यदि कोई केवल मुझ पर अपना हाथ रखे, और परमिशर पर अपना हाथ रख सकता हो, और मेरे लिए बिचवाई के मार को कर सकता हो, वो बात करे, यदि मैं केवल उस व्यक्ति को ढूण सकता, ओ, वो कहां है, उसने अपने कलिसिया के अंदर ढूंडा उसने अपने संगटन के अंदर ढूंडा था वो ऐसे वेक्टी को नहीं ढूंड सका और अचानक बादल पीछे हटने लगे और उसने उस वेक्टी को आते हुए देखा ओ उसका बुड़ा हिर्दे आनन से धड़कने लगा तब कुछ तो घटित हुआ मैं जानता हूँ कि मेरा छुड़ाने वाला जीवी थे ऐसा एक वेक्टी है आमीन अभी भी ऐसा एक वेक्टी है मैं जानता हूँ कि मेरा छुड़ाने वाला जीवीच है और बले ही खाल के कीड़े इस देख को नश्ट कर दे तो भी मेरे शरीर में से होकर मैं परमिशर को देखूंगा जिसे मैं अपने लिए देखूंगा वो अंतिम दिन में धर्ती पर खड़ा होगा उस इस्टर की सुबह को जब वो उस ओर उड़ गया और अयूब की देह चमज भर राक से जादा नहीं थी वो रुका हुआ था वो चुना हुआ जुन्ड था वो कबरे से जी उठा और उसने अबराहम इजाक याकुब अयूब के साथ शहर में प्रवेश किया ओ प्रबू आमीन क्योंकि वे ऐसी व्यक्ति के लिए देख रहे थे और उन लोगों के लिए जो मसी origins के दूसरे आगमन के लिए देख रहे हैं जो इस संसार के चीजों पर जैपा सकते हैं उसके अनुगरह के द्वारा उसके अंदर आने के लिए और उसके और उसके वचन को चोड़ अपनी आके बंद कर सकते हैं वो माइमा में दूसरी बार प्रकट होगा, क्योंकि परमेशर की तुरही फुकी जाएगी और जो मसी में मरे हैं, वह पहले जी उठेंगे, तब हम जो जीवित और बचे रहेंगे, वे पल भर में पलक जपकते ही बदल जाएंगे, उनके साथ बादलों पर उठा लिये जाएंगे, कि हवा में प्रभू से मिलें, चाहे मैं राक भर चम्मच रहूं, या मैं जीवित रहूं, जब वो आता है, इससे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता, आमीन, कोई फरक नहीं पड़ता, क्योंकि मैंने दर्शन को पकड़ लिया है, परदा पीछे हट गया है, और मैं उसे देखता हूं, वो एक जो खड़ा हो सकता है, और मुझ पर अपना हाथ रख सकता है, इस एक पापी मनुश्य पर और पवित्र परमिशर पर, और वो मेरी प्रास्चित्ता है, वो वो वचन है, जिसके लिए मैं खड़ा हूं, आदी में बचन था, वह वो वचन है, और वह, वह मुझे प्रदिजित्व करता है, आमीन, और जब तक मैं सांस लेता हूं, तब तक मैं इसे चिलाऊंगा कि वह मेरा पुर्द्थान और मेरा जीवन है, और बाकी की सारी भूमी दस्ती हुई रेत है, बाकी की सारी भूमी दस्ती हुई रेत है। जैसे वो उन्हें दिखाई दिया, जो उसके लिए देख रहे थे, वैसी वो ने नियम के संतों के पास आएगा, जिसने हर एक संप्रताय के निंदकों पर जैप आई है, जिसने इस दिन के सभी जाने माने पापों पर जैप आई है, इस युग के जिसमें हम अब रह रहे हैं, जैसे उसने अन्ने सभी कलीसिया युग में किया, जिनोंने उस कलीसिया युग में जैप आई, वे लोग किस पर जैप आते हैं मैं धनी हूँ मुझे कुछ भी आवशकता नहीं है मेरे पास ओ मैं ये सब हूँ और ये सब और मैं दुलन हूँ मैं ये हूँ मुझे कुछ भी आवशकता नहीं है और यह नहीं जानते कि तुम नंगे हो, अंदे हो उस भर्माने वाले युक को देखा जो मैंने बताया यह उन लोगों की तरह नहीं है जिन्होंने सफेट पत्तर को पाने के लिए वहाँ पहले अपने सर को कटवा दिया नहीं उन लोगों के जैसे जो शही दोकर मर गए और जला कर उन्हें मार दिया गया और इसी तरह की चीजे जिन्होंने ताज को जीता लेकिन अब यह बर्माने वाला युग है जो सोचता है कि वे सब कुछ हैं अच्छा मैं कलिस्या का सदसी हुँ मैं एक भला पुरुच हूँ मैं एक भली मीला हूँ मैं ऐसा करता हूँ मुझे वैसा करने के आवश्यक्ता नहीं है लेकिन वो जो जय पाता है वो जो इस युक की उन सारी सांसारी चीजों पर जैप आता है वे क्या करेंगे वे सबी उसके सियासन में उसके साथ बैठेंगे जब वो आता है वे रैप्चर में जाएंगे ओ प्रभू तब मुझे क्या फिक्र करना है हमें क्यों फिक्र करना चाहिए कि संसार क्या कहता है हमें क्या फिक्र करना चाहिए कि और कोई क्या कहता है महान पवित्रा आत्मा हमारे बीच में है उसका अगनी का इस्तंब में आगे ले जाता है और हमारा मार्ड देक्षण करता है उसका वचन हमारे सामने प्रमानित हुआ है उसका प्रेम हमारे हिर्दे में है संसार पीछे है हम मृत्वियु से जीवन में प्रवेश कर चुके हैं संसार सोचता है कि आप पागल हो लेकिन निश्चे इशु ने अकेले ही इस क्रूस को सहन किया और सारा संसार आजाद हो जाता है हर किसी के लिए एक क्रूस है और मेरे लिए एक क्रूस है तेटीस वर्ष से कारे शेत्र में हूँ और यह पवित्र क्रूस मैं सहन करूंगा जब तक मिर्त्वी मुझे आजात नहीं करेगी मेरे भाई मुझे मूँ मोलने दो जो भी वे चाते हैं कहें जो भी मुझे मूँ मोलने दो लेकिन इस वचन पर मैं खड़ा हूँ और केवल इसी पर इस पवित्र क्रूज को मैं सहन करूँगा जब तक मिर्त्यू मुझे आजात नहीं करेगी और फिर घर जाऊंगा रेप्चर में एक टाच पहनने के लिए यही है वो जिसे हम सब चाहते हैं क्या नहीं चाहते यही है जो हम चाहते हैं यह हमारी आचा और याचे का है हमारे पास कोई और विचार नहीं है लेकिन वो एक एश्यू मसी पर है और उसकी केवल धार्मिक्ता पर हम खड़े हैं उसके वचन में उसकी धार्मिक्ता है और वचन देदारी हुआ था और हमारे बीच में रहा और वो वचन अब भी खुद को प्रमानित कर रहा है कैसे यह पाना है वचन को लेने के द्वारा उस प्रतिग्या को नमरता में नमरता से चल कर इस पवित्र क्रूज को मैं सहन करूँगा जब तक मिर्तिव मुझे आजात नहीं करेगी और फिर घर जाऊँगा एक ताज पहनने के लिए क्योंकि जब वो तुरी फुकी जाती है आप मुझे समंदर में दफन कर सकते हो लेकिन तुरी मुझे जागरित करेगी सही है मैं एक दिन घर जा रहा हूँ आमीन तब तक के लिए मैं संगर्श करूँगा आमीन इस क्रूज को लेकर मेरी आखें लोगों पर न लगाकर लेकिन वहां उस क्रूज पर रखूँगा क्योंकि क्योंकि वह मेरा उधारण था उसने दिखाया कि इसे कैसे करना है और उसके उधारण को दिन प्रती दिन हम खुशी से इसका अनुकरन करेंगे मैं मार के हर कदम पर एशु के पिशे चल रहा हूँ मैं मार के हर कदम पर एशु के पिशे चल रहा हूँ क्या आप इसे पसंद नहीं करते हैं ओ मैं किस तरह से दिन प्रती दिन सोचता हूँ मार के हर कदम पर उसका अनुकरन करूँ आईए प्रात्न करते हैं प्रभू एशु अब एक घंटा और पंदरा मिनिट से मैं यहां खड़ा हूँ आपका बचन लेकर और लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे जै को पाना है आपने हमें बताया कि यह कैसे किया जाता है आपने हमें केवल बताया ही नहीं लेकिन आपने दिखाया कि यह कैसे किया गया था आपने हमारा नैत्रुत किया, आपने हमें दिखाया, ये से कैसे करें, हमारे अंदर वचन को लेने के द्वारा और वचन को पकड़े रहने के लिए निश्चित होना है। नमरता से चले, तब हम आपके जरीय से जय पाते हैं, आपके सामर्द के जरीय से जय को पाते हैं, जिसने पहले से ही हमारे शत्रु पर जय प्राप्त कर ली है। यह विश्वास करते हुए और पवितर आत्मा की हमारी पैचान की छाप और शैतान को जाना होगा। यहां रुमाल रखे हुए हैं, जो बिमार लोगों के लिए प्रजी निटित्यों को करते हैं, वे आवशक्ता में हैं प्रभू. और उन्होंने इस नचूकने वाले वचन में पड़ा है, जहां उन्होंने संत पौलुस के शरीर से रुमालों और कपड़ों को लिया, उन्होंने बिमार लोगों पर रखा, उसमें से दुष्ट आत्माय निकल गई और महान अद्बूत कारे किये गए, अब आज भी आप वही प्रभू एशू हैं। पौलुस ने इस वचन का प्रचार किया और इस वचन को लिखा वही वचन जिसका हम अनुकरन करने की कोशिश कर रहे हैं। क्योंकि उसने पुराने नियम को लिया और इसे रूप दिया और दिखाया कि ये एक नमूना था, कि पुराना नियम नय का एक सिद्ध नमूना था, हे प्रभू होने पाए हम उस उधारन का अनुकरन करें। हम हमारे परमिशर को देखते हैं जो उसने किया और हम समझते हैं कि वे पुराने नियम के संथ आज सुबै हम देखते हैं कि वे चले गए थे, जब एशु जी उठा और वे उसके साथ चले गए। और प्रभू हम विश्वास करते हैं कि हम जाएंगे, जब वो तुर ही को फूकेगा, हम इसे विश्वास करते हैं कि उस दिन दुलन आगे जाकर और उस इबराने जुन्ड के साथ जुड़ जाएगी और एक साथ में रहेंगे, वहां महिमा में एक विवा का भोज होगा वे जो रुके हुए हैं। हम अब आपकी दया और अनुगरह हम पर होने के लिए प्रात्ना करते हैं। जै पाने वाले प्रभू जै पाने वाले हम होना चाते हैं। हमें जैवंत कर। प्रभू एशु आपने संसार पर जै पाई। अब मैं प्रात्ना करता हूं कि आप आज सुबह यहां हर वेक्टी को जैवंत होने दें। इस कारण जबकि गवाओ का ऐसा बड़ा बादल हमको घेरे हुए है तो आओ हर एक रोकने वाली वस्तू और उलजाने वाले पाप को दूर करके वह दोड़ जिसमें हमें दोड़ना है धीरत से दोड़ें। पॉल उसे बताता है हमारे स्वर्गे पिता वहां इबरानियों के किताब में बारवे अध्याय में कि हमें हर एक रोकने वाली वस्तू को एक तरप करके उस बारवे अध्याय में उस नहीं यह बात की। वहां पीछे उसके पहले से ही उधारण के द्वारा दिखाने के बाद वहां जो लोग आगे गए जो लोग आगे नहीं गए वे जो गुनगुने रूप से अनुकरण करते थे वे जो आगे जाकर अनुकरण करते थे वे जो धीमे धीमे से पीछे आते थे उसने सारे उधारण दिखाए तब उसने मुड कर कहा तो आओ हर एक रोकने वाली वस्तु को दूर करके हर एक बहुती छोटी छोटी बातें जो में परिशान करती है ताकि हम धहरे के साथ दौर को दौर सके जो हमारे सामने रखी हुई है उसे देखकर जो लेखक और हमारे विश्वास का करता है जिसने हमें उधारन दिया हम आज सुबह इसे करते हैं पिता बस हमारे सिरों को जुकाने के साथ अब वास्तव में नजदीक से जाचें बिलकुल वास्तविक नजदीक से और फिर गंबीर तोर से गहराई से इमानदार बने रहें ये बस इसे ले लेता है ये बस सब कुछ ले लेता है आपका जाचना और आपकी इमानदारी साथान रहें जबकि आप अभी जाच रहें हैं मुझे जाके प्रभू मुझे पर्खें क्या मुझ में कोई दुष्ठता है यदि वहाँ पर है प्रभू मैं इसे ठीक अभी यहाँ यही निकाल फेकूं इस इस इस्तान पर जा मैं जुका हुआ हूँ यह आपकी वेदी है मैं इसे अभी यहाँ रखता हूँ मेरे पेरों को इस पर रखते हुए जब मैं यहाँ से चला जाओंगा तो यह वहाँ पर पड़ा रहेगा आपके लोग की सामत इसे नश्ट करेगी मैं एक जै पाने वाला होना चाहता हूँ मेरे पांस कुछ तो है जो मुझे परिशान कर रहा है प्रभू मैं आज तुभे जै पाने वाला होना चाहता हूँ मैं आपके द्वारा कर सकता हूँ मुझे बताया गया है कि आपके वचन के द्वारा मैं इसे नीचे रखता हूँ प्रबू और मैं इस पर अपने पैरों को रखता हूँ जैसे कि मैं आज सुभे इस इमारत से बाहर निकल कर जाता हूँ यह जानकर कि इसे परमेशर के ब्लीच यानि निरंजक के उस टप में डाला गया है इसे और याद नहीं किया जाएगा अब मैं इसे सुविकार करूँगा और दया के लिए मागूँगा हमारे सिरों को जुकाने के साथ हमारी आँखे बंध है हमारे हिर्दे सोचते हैं यही अब प्राण का द्वार है क्या ऐसा कुछ है जिसे आप आज सुबह एक तरब रखना चाहते हैं कुछ तो ऐसा जिस पर आप जय पाना चाहते हैं और आपने इसकी पूरी कोशिश की है लेकिन आज सुबह आप अब कोशिश करना छोड़ रहे हैं आप केवल वो सुखार करने जा रहे हैं जो उसने किया मैं चाहता हूँ आप बस अपना हाथ उठा कर कहें प्रभू मैं जय पाना चाहता हूँ कोई एक बात मुझे परिशान कर रही है प्रभू एशू आप उन हातों को देख रहे हैं अब आपके डास की नाई जीवित और मिर्त लोगों के बीश में खड़ा हूँ मैं इन लोगों और खुद को परिशान करने वाली हरे चीजों को दोशी ठहराता हूँ और मैं इसे इशू मुसी के नाम से मांगता हूँ हम इसे या परमिशर की वेदी पर छोड़ सकते हैं और आज सुबह चल कर बाहर जा सकते हैं मुक्त होकर जैवंत की नाई यदी हमारी बहने जिन पर पहले अनुगरा नहीं हुआ था होने पाए अब इसे होने के लिए प्रदान करें यदी हमारे भाई जिन पर पहले अनुगरा नहीं हुआ था होने पाए अब इसे होने के लिए प्रदान करें और होने पाएं वे माताएं अपने बच्चों के साथ हट्टी होने की बजाए नमरता पूरक रहें वह जानती है कि वह बैठी हुई वह उन छोटे बच्चों के लिए एक उपदेशक है उसका जीवन एक उदारन होने दो पिता मा के लिए एक उधारन हो क्योंकि वह एक घर का प्रदान है यदि मा उस पर अधिकार करने की कोशिश करती आ रही है वह अब इसे और न करे यदि वह उसे जमिन की चटाई की तरह इस्तिमाल करते आ रहा है तो उसे फिर से कभी नहीं किया जाए वह एक साहयक है इसे प्रदान करें प्रभू ये सारी चीजे जो हमें बांधाय डालती हैं प्रभू ये दूर चली जाएं हम खुद को समर्पित कर रहे हैं पिता क्योंकि हमारे जो जीवन के आगे का समय है ये जानते हुए हमें इसके अंत में आना होगा और वह तुरंती होगा सो आज सुबह हमें संदेश के बाद इस अवसर को लेते हैं हम आगे आने के अवसर को लेते हैं प्रभू क्योंकि हम आने के लिए निर्मंत्रिण किये गए हैं अपनी चिंताएं उस पर डाल दो क्योंकि वह आपकी चिंता करता है मैं जानता हूँ आप चिंता करते हैं प्रभू आपने इतनी चिंता की कि हमारे लिए मर गए और हम निश्चे ही इतनी चिंता कर सकते हैं कि आकर और स्विकार करें कि आप जिसके लिए मरे थे May the Holy Ghost just reign in our hearts supremely, that we'll walk, forgetting the things that are in the past, the muck and mire that we once lived in, we're oppressed towards the mark of the high calling. एक समय रहते थे, हम उस उचे बुलावट के निशाने की और बढ़ेंगे, जहां हमारा प्रकाश, मदुर्ता और नम्रता में इतना चमके, इतना तक की प्रतेक, वहां से गुजरने वाला व्यक्ति कहे, वहां उस पर्वत पर एक मसी ही रहता है, वो व्यक्ति, वो महिला, वो पुरुश, परमिश्र का एक वास्तविक समर्पित फूल है, वे बहुती प्यारे और दयालू हैं, हमेशा ही प्रेमी और मदुर होते हैं, और समझ को रखते हैं, इसे प्रदान करे पिता, हम नमकीन बने, ताकि पिर्थी प्यासी हो सके, इसे प्रदान करे पिता, और इस संसार की चीजों, और इस जीवन की चिंताओं पर जय पाएं, एश्यू मसिय के नाम में, आमीन, मैं कर सकता हूँ, अब आए केवल अपने हाथ को उठाएं, उधार करता, क्या बता रहा है, कीचर में से उपर आओ, एक उच्च जीवन, आप में कुष्टो है, आपको इस तरफ खीच रहा है, ये क्या है, ये वो है, नीचे कीचर में, छोटे-छोटे फूल, आप में वो जीवन है, जो आपको उपर ला रहा है, इसलिए आपको बुलाता है, कीचर में से उपर आओ, अनुकरन करें, अनुकरन करें, अब क्या आपका ये अर्थ है, अब अपनी आँखे बंद करों, वो जहां मुझे ले जाता है, मैं अनु, अब समर्पन करें, इसका अर्थ अब यही है, वो जहां मुझे ले जाता है, मैं अनुकरन करूंगा, वो जहां मुझे ले जाता है, मैं अनुकरन करूंगा, मैं उसके साथ, उसके साथ जाँगा, पूरी तरह से, वो जहां मुझे ले जाता है, मैं, अब बस मदूर्ता से, याद रखें, खुद को वा रखें, वो ले जाता है, मैं असे या रखूंगा, प्रभू, मैं अब से आपका अनुकरन करूंगा, मैं असे स्विकार करता हूँ, मैं विश्वास करता हूँ, वो जहां ले जाता है, याद रखें आपके मूग की आवास से ज़्यादा आपका जीवन आपकी गवाई देगा जो आप बोलते हैं उससे ज़्यादा आपका जीवन लोगों को साबित करता है उसके साथ जाएं के सीवन आपका है पुली तरशे बस अपने पूरे हिर्दय की गहराई से, इमानदारी से अपने आपको समर्पित करें, क्या हो यदि ये आखरी बार हो, आपको प्रात्मा करने की अनुमती दी गई हो, ये हो सकता है, मैं आशा नहीं करता, ये हो सकता है, तब निश्चित हो जाएं, वास्तों में निश्चित, वास्तों में निश्चित हो जाएं, याद रखें, एक दिन दरवाजा बंद हो जाएगा, उसके बाद ये सब समाप्त हो जाता है, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा बस उस सारी महिमा के बारे में सोचे जिसे उसने आपको प्रदान किया है जो कुछ भी उसने किया है मैं विश्वास करता हूँ प्रभू मैं विश्वास करता हूँ मैं विश्वास करता हूँ कि आप मेरे जै पाने वाले हैं मैं केवल आपके साथ चलना चाहता हूँ प्रभू मैं आपके साथ नजदीक बने रहना चाहता हूँ प्रभू जहां आप हैं वहां मैं होना चाहता हूँ और याद है आपने हमें बताया पिता कि हम हमेशा प्रभु के साथ रहेंगे जब हम उपर उठा लिये जाएंगे हमें बस अब उसकी एक जहलक ही मिली है जब वो अब हमारे साथ चलता है लेकिन तब हम यह कितनी महान बात है केवल यह जानना कि वो हमारे बीश में है तब क्या होगा जब हम उसके साथ हमेशा के लिए रहेंगे हम अपनी सभी गती वीडियो से बहुत प्रेम करते हैं हम गाड़ी चरा सकते हैं हम खरीदारी कर सकते हैं हम शिकार मचली पकड़ने जा सकते हैं या जो भी हम आनन लेने में कर सकते हैं लेकिन ओ जब कलिस्या खुलती है देखो हम अपने पलमेशर से मिलना चाहते हैं जो सब चीजों से सबसे बढ़कर है तब सोचे उसने हमसे प्रतिक्या की है और हमेशा प्रभु के साथ रहेंगे उसके साथ उसके सियासन में बैठेंगे और उसके साथ हमेशा के लिए रहेंगे हे परमिशर हम नर्मता पूर्वक जुकेवे सुरों के साथ हम इसे सुईकार करते हैं प्रभु एश्युमसी के नाम में क्या आप मैसूस करते हैं कि अब आप सब कुछ हर एक बोज को छोड़ सकते हैं आप बस चल कर जा सकते हैं इस सब के उपर यदि आप करते हैं तो अपना हाथ उपर उठाएं कहें परमिशर के अनुगरे के द्वारा मैं इस परिशा को नीचे रखता हूँ मैं अब और नहीं लड़ूँगा मैं बस उसके हाथों को पकड़ लूँगा बस आगे चलना आरम करूँगा मैं लड़ा हूँ भाई ब्रेणम मैंने सिगरेट छोड़ने की कोशिश की मैंने अपने बालों को बढ़ाने की कोशिश की है मैंने ऐसा करने की कोशिश की है मैंने की है मैंने बहुती कड़ी कोशिश की है भाई ब्रेणम मैं अब इसे नहीं कर सकता अब इसे करने की कोशिश मत करें केवल उसके हाथ को पकड़ लें, कहें, पिटा, आप मेरे हाथ को आस्तीन में डालें, समझें, मैं अब आपको अपने हाथ को देने जा रहा हूँ, मैं आगे चलूँगा, प्रभू आपको देखते हुए, ऐसा ही होगा, यह आपको एक सचे मसी की तरह कपड़े पहनाएगा, आप एक सचे मसी बनेंगे, जब तक मैं आपको आज रात को नहीं मिलता, परमिशर आप से प्रेम करता है, और आपके साथ रहे, आप मेरे सुसुमाचार की संतान हो, आप खरीजे गए हैं, अब मैं आपके पाश्टर को समाफ करने के लिए वापिस देता हूँ, बै और मन नेविल,